Hello everyone, welcome to Global Online, this is Ankitab Sood, so NTA UGISnet 2023 के Paper 1 preparation के लिए Superfast Revision Session आज में आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसमें next 120 मिनट्स में हम complete Paper 1 का सलिबस कवर करने वाले हैं इस Session में हम लोग बहुत ही Simple Language में Real Life Examples के साथ हर एक Important and Repeated Topic को कवर करेंगे ताकि आप लोगों की इस कम समय में भी बहुत अच्छे से Revision हो सके इसके साथ इस Students में आपको 100% Surety देती हूँ कि अगर अभी तक आपके कुछ Concepts Clear नहीं भी होए हैं तो भी इस Video से आपके सारे Concepts बहुत Easily Clear हो जाएंगे and Paper 1 में आप लोग बहुत Easily अच्छा स्कोर कर सकते हो इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि NTA UGISnet Paper 1 के Preparation के लिए Quick Revision PDF हम ने लाँच की है जिसमें हम आपको 2000 से भी जादा MCQs देते हैं तो English and Hindi दोनों ही Languages में Questions रहेंगे अब जैसे कि आपको पता है एक्जाम्स चल रही है बहुत कम समय बाकी है बाकी एक्जाम्स को तो अगर आप एक से दो बार सिरफ इन Questions को पढ़ लेते हो तो आपको बहुत मदद हो जाएगी क्योंकि As it is Questions एक्जाम में पूछे जा रही है इसमें आपको Updated MCQs मिलेंगे Current Affairs, Short Notes, Previous Year Questions and Most Repeated Questions यहाँ पर आपको मिलते हैं सो स्क्रीन पर दियेगे किसी भी एक नमबर पर WhatsApp के थूँ कॉंटाक्ट करके आप इसको जॉइन कर सकते हो और इसके लिए आपको सिरफ एक ही बार फीस पे करनी है वो बिसरफ 699 बहुत जादा helpful रहेगी यह PDF आपके लिए सो अगर आपके अभी तक भी final revision नहीं हुई है तो definitely आप इस PDF की मदद ले सकते हो इसे के साथ students, UGISnet Paper 2 preparation पर भी आपको ध्यान देना है जिसके लिए हम complete study material लेकर आए है इसमें आपको Paper 2 के 10 units के full syllabus notes and MCQs हम provide किराते हैं जिसमें की most important, repeated and expected questions हैं जो की हर साल as it is exam में पूछे जाते हैं यह study material UGISnet exam में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा और उसके साथ ही interview process को qualify करने में भी आपको बहुत मदद करेगा सो screen पर जो भी subjects के नाम हैं आप उनको देख सकते हो अपना इसमें paper 2 का subject देखिए and screen पर देगे numbers पर आप whatsapp के तुरू contact कर सकते हो generally study material की fee है 1600 रुपीज लेकिन आज मैं आपको देती हूँ flat 20% off यानि case के लिए आपको fees पे करनी है सिरफ 1280 रुपीज वो भी सिरफ एक ही बार आप दोगे and definitely आपको ये paper 2 में बहुत अच्छा score करने में मदद करेगा शुरू करते हैं अपने सबसे important topic से जिसका नाम है levels of teaching so basically हमारे पास तीन levels होते हैं memory level, understanding level and reflective level तो Hindi medium students यहाँ पे तीनों levels का नाम देख सकते हो सबसे छोटा level होता है memory level then सबसे बड़ा level होता है reflective level memory level में road learning यानि की रटा मार करके बच्चों को चीज़ें याद करवाई जाती थी जिसको की हम लोग क्रामिंग भी बोल सकते हैं जैसे की अगर छोटे बच्चों की बात करने तो ABCD उनको गाने की तरह याद करवाया जाता था उनको exact meaning नहीं पता होता था कि एप और Apple होता है तो Apple exactly क्या है क्यों इसका use किया जाता है उसके बाद आता है understanding level जिसमें की memory level में जो भी उन्होंने रटा मार कर चीज़ें याद की थी उन चीज़ों की समझ उनको थोड़ी थोड़ी आने लग जाती है उनकी understanding develop होने लग जाती है and reflective level क्या होता है यह highest level होता है so memory level and understanding level में हमने जो कुछ भी सीखा इन दोनों के combination को हम use करते हैं reflective level में जैसे कि बच्पन से जो भी चीज़े मैंने सीखी अब real life example, real life problems में मैं उस knowledge को use कर सकती हूँ तो वो reflective level होता है कि exactly हमने कहां पे कौन सी चीज़ को कैसे सीखा correct so memory level जो होता है यह teacher centered method होता है यानि कि इसमें teacher जैसा चाहेंगे वैसा पढ़ाएंगे teacher को जो मन होगा teacher के point of view को ध्यान में रखते हुए ही इस तरह की teaching learning process को पूरा किया जाता है then we have understanding level इसमें भी यही process रहता है then we have learner centered method जो की reflective level होता है इसमें students क्या चाहते हैं students को कौन से तरीके से पढ़ना पसंद आ रहा है वो क्या चाहते हैं उन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए यह reflective level of teaching होती है memory level and understanding level के अगर बात करें so memory level thoughtless level होता है इसमें बिल्कुल भी दिमाग use नहीं होता बस जो बोला जा रहा है उसको as it is याद किया जाता है तो thoughtless इसको बोलते है understanding level में thoughtful यानि कि इसमें चीज़ें जैसे कि समझने लगते हैं तो हमारी memory हमारा brain का use होने लगता है then we have highly thoughtful level जिसमें कि जो कुछ भी हमने knowledge collect किया था उसको use करने का समय है तो इसके लिए हमें बहुत जादा सोचना पड़ता है बहुत जादा धिमाग लगाना पड़ता है तो इसी तरह से students इस unit में सारे important topics को हम cover हो तो directly बढ़ते हैं अपने अगले topic की और जिसका नाम है Bloom's Taxonomy यानि कि Bloom का वरगी करन ये topic बहुत important है कोई भी shift में NTA इसको miss नहीं करता so Bloom's की taxonomy के according हमारे domains को तीन sections में divide किया गया है पहला है cognitive domain जिसको की revised cognition dimension दिखा गया है इसको directly आप लोग cognitive domain के नाम से भी जान सकते हो ठीक है second है psychomotor domain तीसरा है affective domain so cognitive domain में हमारे पास 6 steps होते है इन steps का नाम आपको याद रखने है इनका sequence आपको याद रखना है तो सबसे पहली चीज क्या आजाती है सबसे पहली चीज आती है create, evaluate, analyze, apply, understand and remembering correct so smallest level क्या होदा है creating level then we have evaluating यहाँ से थोड़ा सा आप इस तरह से देख सकते हो सबसे पहला level होता है remembering, then we have understanding, then we have application then we have analyzing, then we have evaluating and creating and create specific level of the process then we have to remember the process of the process of the process but for the process of the process of the process, I took a content then we have to arrange what we have made then we have to explain all the things you want to make then if we are able to develop । then we have all the things you want would be unique So the process of the process of making that process उसको apply करना इस applying level ठीक है उसके बाद उसको analyze करना कि जो चीजे मैंने बनाई वो सही बन रही है कि नहीं बन रही है उस चीजे को मैं analyze करती रहूंगी and then evaluating मैंने अपने आपको अपना मुल्यांकन करना है कि 10 में से कितने नंबर में आपने बनाए हुए pot को दूँगी तो मान लीजी अभी तक मैंने इस तरह से एक simple सा flower pot बनाना सीख लिया था evaluate कर दिया उसके बाद मैं creating phase में आऊंगी जहां भी यह हो सकता है कि अब मेरे को पूरा process यह वाला पूरा process पता चल गया अब creating phase में हम क्या करते हैं यह reflective phase की तरह होता है एक बार हमने सब सीख लिए आप में different different shape के इस तरह से pot बना सकती हूँ process पता है तो सरफ हमें क्या करना है उसका design और shape change करना है so similarly हमारे पार second domain आता है psychomotor domain जिसमें की पहला step है imitation, manipulation, precision, articulation and naturalization imitation मतब शुरू कर देना, उसमें फिर changes करना, उसको detail में समझना, उसमें ही थोड़े से बदलाव लाकर उस चीज में और थोड़े से experiment करना then वो चीज हमारे इतनी प्रक्रितिक हो जाती है हमारे लिए कि वो हम लोगों को फिर easy लगने लग जाती है so that is called naturalization similarly we talk about effective domains, so receive करना किसी चीज को मैं आप लोगों को कुछ बता रही हूँ, आप उस चीज को receive कर रहे हो according आप उस पर respond करोगे, फिर आप उसको value दोगे, organize करोगे and then internalizing values यानि कि जो भी चीजे हमने सीखी थी, उसको हमने अपने आप में natural बना दिया आप जैसे आप लोगों ने देखा होगा, आप सभी user senate exam की तयारी कर रहे हो teaching profession में जाओगे, जब आपने अगर अभी तक पढ़ाया है, online या offline कहीं पे भी तो शुरू में आप लोग थोड़े गभराए होंगे लेकिन समय के साथ साथ within a month आप लोग इतने उसमें active हो चुके होंगे, इतने pro हो चुके होंगे कि आप लोगों को पढ़ाने से पहले इना डर लगता होगा और वो naturally आपके अंदर से जो हैं, चीजे निकलती हैं, examples निकलते हैं, तो वो naturalization होता है जिसको कि यहाँ पे effective domain में internalized values बोला गया है डिटेल में यह सारे हमने separate session में discuss किये हैं, if you want मैं description box में link add कर दूँगी आप बस मुझे comment करके बता दीजे Next important topic के बात करते हैं, स्वयम स्वयम के full form क्या होती है, study webs for active learning for young aspiring minds यह क्या है, यह एक online portal है, जिसमें की सभी students को free online education दी जाती है शिक्षित भारत, उन्नत भारत इसका एक major objective है स्वयम पोर्टल जो बनाया गया है, इसका major objective यही है कि इसमें कोई भी बच्चा कहीं भे बैट करके आप चाहीं इंडिया की किसी भी corner पे हो, आप चाहीं वर्ल्ड की किसी भी corner पे हो, आप कहीं भी बैट के पढ़ सकते हो बस उसके लिए आप लोगों को internet connection और एक अच्छा mobile laptop होना चाहिए तो स्वयम का major focus यही है कि free online education सभी बच्चों को दी जाए ताकि equality रहे और सभी बच्चे पढ़ लिख सके next we have स्वयम प्रभा, स्वयम प्रभा क्या है? यह भी education से ही related है लेकिन यह free DTH channel है and स्वयम में इसमें आप लोगों को बता देना चाहती हो, इसमें basically हमारे पास quadrants होते हैं इसमें आप लोगों को e-content भी मिल जाएगा यानि की PDF के format में notes भी मिल जाएगा आप लोग अपने आपको evaluate भी कर सकते हो आप लोग इसमें test भी दे सकते हो, आप लोगों को इसमें video lectures में मिल जाएगे evaluation and test एकी चीज़ हो गई, और यहाँ पर आप लोगों का online discussion forum भी इसमें provide कराते हैं तो यह चार चीज़े हैं जिस पर focus करके स्वयम basically काम करता है स्वयम प्रभा की बात करें, इसका major focus भी बच्चों तक जो है पढ़ाई पहुंचाना है बच्चे हर कहीं से पढ़ सकें, यही इसका उदेश्य है लेकिन यह क्या है, यह एक DTH channel है, आप लोगोंने घर में TV देखते होंगे जो free channels होते हैं, free dish होती है आप लोगोंने, उसमें बहुत बार यह देखा होगा कि पूरा पूरा दिन जब आप उस channel के आसपास से cross होते होंगे तो आपने देखा होगे कि वहाँ पे हर समय teachers पढ़ा ही रहे होती है तो वो स्वयम प्रभा के अंडर channel आते हैं तो इसमें total 34 DTH channel है, जो कि directly आप लोग अपने घर पे बैठके ही access कर सकते हो इसको 19th October 2020 को start किया गया था अब यहाँ पे students एक homework question में आपको देती हूँ जैसे कि स्वयम प्रभा का मैंने आपको बताया कि 19th October 2020 को इसको start किया गया है, वैसे ही स्वयम को कब launch किया गया? कब launch किया गया? इसका answer आप मुझे comment करके जरूर बताएए इससे क्या होगा? आपका concept भी clear हो जाएगा, आपके revision भी हो जाएगी और बाकी students को भी आप मदद करोगे तो स्वयम प्रभा में 24-7 educational channels में जो है repeat होते रहते हैं lectures अब देखो 24-7 का मतलब यह नहीं है कि हर वक्त वो teachers पढढ़ा रही है तो कई बार वो recorded sessions भी होते हैं, कई बार वो live sessions भी होते हैं तो दिन में एक बार मान लीजिए, सुभा 9 बजे से लेकर के 11 बजे तक एक session किसी particular teacher ने ले लिया उसके बाद यही session को पूरा दिन 4-5 बार इसी पे repeat किया जाता है कि अगर कई students सुभा का session अटेंड नहीं कर पाए तो वो शाम को कर सकते हैं शाम को नहीं कर पाए तो वो रात को कर सकते हैं तो इसलिए यह 24-7 programs run होते रहते हैं इसके लिए satellite कौन सा use होता है, exam में यह भी पूछा जाता है तो GSAT 15 यानि की geostationary satellite 15 इसमें use होता है आगे अगर हम बात करें UGC MOOC के बारे में MOOC क्या है, यह SOYAM का ही एक vertical है, SOYAM का ही एक sub part हम इसको बोल सकते हैं correct, SO MOOC की full form होती है massive open online courses इसको याद रख लीजिए, exam में जरूर आती है जैसे कि मैंने आपको बताया, SOYAM, SOYAM की full form भी exam में बहुत बार आती है, इसके कितने quadrants है इसके कितने coordinators है, इसके 9 coordinators है, national coordinators MOOC की बात नहीं कर रही है, SOYAM की बात कर रही हूँ 4 quadrants है, and 9 national coordinators है right, and यह क्या है, यह एक web-based platform है, which provide unlimited number of students worldwide with a chance of distance education with best institutes in the world So, अच्छे सेच्छे institute के teachers, जैसे कि IIT की बात करें, NIT की बात करें, IIM इस तरह के जो teachers होते हैं, वो इन portals में पढ़ाते हैं Established back in 2008 and gain momentum in 2012 as a popular learning tool So, 2008 में इसको बना दिया गया था, लेकिन popular यह 2012 में हुआ, उसके बात से use होने लगा Next important topic है, evaluation system So, evaluation यानि की मुल्यांकन करना जब एक teacher पढ़ाते हैं students को, उसके बाद एक teacher students के test लेते हैं चाहे वो final exam है, चाहे वो class test है तो उससे हम क्या करते हैं, किसी student का मुल्यांकन करते हैं कि जो भी हमने पढ़ाया, वो उनको clear हुआ concept या पर नहीं हुआ So, इसी तरह से यान पे मुल्यांकन जो है, बहुत important होता है अगर हम अपनी teaching को और learning को effective बनाना चाहते हैं, बहतर बनाना चाहते हैं So, evaluation is the process of gathering and interpreting evidence on changes in the behavior of the students as the progress through schools Simple से language में बोलते हैं कि बच्चों के वेवार में जो परिवर्तन आते हैं बच्चे जो चीजें सीखते हैं क्लास में उसको चेक करना बहुत ज़रूरी है अगर evaluation ही नहीं होगा, अगर final exam या class test ही नहीं होगे तो इक teacher को कैसे पता लगेगा कि वो बच्चा समझ रहा है, नहीं तो बच्चे तो सुनेंगे नहीं क्लास में ठीके, so, कोठारी commission के अंदर evaluation के एक important definition दी गई है जिसमें कहा गया है, evaluation is a continuous process It forms an integral part of total system of education and is intimately related to educational objectives So, it's called educational objectives होते हैं The techniques of evaluation are means of collection evidences about the student's development in desirable direction यानि कि किसी भी वांची दिशा में, किसी भी जरूरी दिशा में student की कितनी development है किस subject में उनका interest जादा है या कम है वो सब जानने के लिए भी evaluation बहुत जरूरी होता है So, ये evaluation का basic introduction था इसके बाद आते है types पे जो कि बहुत जादा important है So, types में according to इसको जो different sections में divide किया गया है वो important नहीं है, बाकी के types important है So, formative and summative यहाँ पे देख सकते हो, repeated है तो हम one by one बात करेंगे, सबसे basic आता है placement Placement, आप लोगों ने सुना होगा कि किसी भी मान लिजें कि मैंने MBA कर लिए उसके बाद मुझे बोला जाता है कि आपकी campus placement होगी यानि कि campus से ही मुझे अपनी qualities, अपनी educational background के हिसाब से किसी company में नौकरी दिलवाई जाएगी तो यह होता है placement तो इसमें क्या होता है किसी person को, किसी बच्चे को हम किस place पर पहुंचा रहे हैं that is called placement अब कोई बच्चा है जिसका mathematics बहुत अच्छा है लेकिन वो drawing dancing में अच्छा नहीं है तो उनको हम उस जगा पे place कर सकते हैं कि आप उस चीज पे ज़्यादा focus करो then we have formative evaluation तो formative से जानने से पहले मैं आपको diagnostic बता देना चाती हूँ diagnose का मतलब होता है find out करना कि कोई बच्चा अगर हमें देखना है कि वो किस चीज में अच्छा है कैसे वो respond करता है किसी particular field में जा करके तो वो सिप चीज अगर हमें देखनी है तो उसके लिए diagnostic evaluation ज़रूरी होता है अगले जो चार टाइप्स है formative, summative, norm referenced and criterion referenced these four are very important हर साल पूछे जाती है so formative की बात करें जो हमारे formative की बात करें अब जैसे देखो session है session में मैं क्या कर रही हूँ बीच-बीच में आप लोगों को कुछ homework questions दे रही है इन homework questions का क्या benefit है क्या आप लोगों का मुझे पता चलेगा कि कितने बच्चे actively मेरी class में concept को सुन रहे है correct? so यह होता है homework question का benefit so इसी तरह से students formative evaluation होता है offline class में भी teacher कई बार class के end में students को पूछ लेते हैं कि हाँ भी बताओ आज हमने class में क्या पढ़ा या फिर बताओ आपको आज कितना समझ आया या चोटी-चोटी चो questions class के end में या class के बीच में पूछे जाते हैं वो formative evaluation होते हैं then we have summative evaluation summative word आप याज रख सकते हो summary से summary का मतलब क्या होता है किसी भी चीज के end में कुछ calculate करना so जो हमारे final exam होते हैं चाहे वो semester के है या पिर annual examination होते हैं उन सब चीजों से जो एक student का पूरे साल का या पूरे 6 महीने का हमें knowledge पता चलता है या उन्होंने कितने actively class में चीजों को सुना ये पता चलता है तो वो होता है summative evaluation मत्तब पूरे session के end में अगर हम किसी को evaluate करते हैं longer period of time के बाद so वो summative के अंदर आता है then we have norm referenced and criterion referenced so norm reference क्या होता है norm का मतलब होता है rules एक है norm का मतलब क्या होता है rules होता है and criteria यानि कि हमने यहाँ पर कोई man इसको अपिस तरह से लिख सकते हो man dund को set कर दिया so norm reference में क्या होता है एक बच्चे की performance को एक बच्चे की performance को बाकी के सभी बच्चों की performance के साथ compare किया जाता है आप लोगों ने यह सुना होगा बच्चपन में बोला जाता है कि देखो आपकी class के बाकी के friends आपके कितना चा स्कोर कर रहे है लेकिन आपका नहीं हो पाया तो इसमें क्या हुआ एक बच्चे को दूसरे के साथ compare किया गया so वो होता है norm reference criterion reference क्या होता है उसमें हमने criteria set कर दिया जैसे कि मैं अगर बोलती हूँ कि 50% से जादा जिस बच्चे से score कर दिया वो बहुत ही good category के बच्चे होंगे तो यह हमने criteria set कर दिया 50% से जादा वाले में 50.1 वाले भी होंगे and 100% वाले भी होंगे इसमें हम किसी के साथ किसी को compare नहीं कर रहे हैं हमने इसमें क्या किया simple एक criteria रख दिया कि इससे जादा level के जो बच्चे होंगे इससे जादा score वाले जो बच्चे होंगे उनको हमने good category में count करना है चाहे वो फिर 50.1 वाले हो या फिर 100 वाले हो तो यह थोड़ा सा confusion इसमें students को होता है लेकिन मैंने जैसे आपको बताया कि norm reference में एक बच्चे को बाकी सब के साथ compare किया जाता है एक बच्चे की performance को for example जैसे कि माल लीजिए एक student A है एक student B है students का अगर हम math का test लेते हैं तो A maths में बहुत अच्छा है B को math पसंद नहीं है उसके बाद अगर हम लोग डांसिंग की बात करते हैं तो डांसिंग में A अच्छा नहीं है B बहुत अच्छा है मतब national international level तक डांस करके आया है तो इसमें हमने क्या किया है दो लोगों की qualities को compare किया दो students के marks को दो students की talent को हम यहाँ पे compare कर रहे हैं कि किसके अंदर आएगा यह आजाएगा आपका norm reference के अंदर क्राइटेरियन reference में क्या हो गया हमने criteria रग दिया कि हाँ भाई जो जो students के जैसे 50% marks बता दिया या फिर किसी game के लिए अगर हमने किसी student को select करना है तो हम बोलेंगे 5 foot 5 इंसे जादा जिसकी height है और भी लोग आ सकते हैं that is not important here तो यहां पर एक homework question है आप देख सकते हो कि formative और evaluative में किस सरह से questions आते हैं formative evaluation tends to accelerate pace of learning as against summative evaluation formative evaluation is highly reliable बहुत ही basic previous year question है यह के example के रूप में मैं आपको बताया है कि इस सरह की questions बहुत बार exam में पूछे जाते हैं सबसे पहले हम शुरू करते हैं research के introduction से research दो चीजों से मिलकर के बना है re and search search का मतलब होता है किसी चीज को find out करना किसी चीज को ढूणना अगर हम इसके आगे re लगा देते हैं यानि कि इसका मतलब यह हो गया कि कोई चीज कोई problem जिसका solution already हमारे पास है उसी को और बहतर करने के लिए हम लोग उसमें research करते हैं तो research किसी भी type की हो सकती है वो experimental भी हो सकती है scientific भी हो सकती है casual भी हो सकती है formal भी हो सकती है तो इससे क्या होता है छोटे-छोटे facts हम पहले समझते हैं और उन facts को collect करने के बाद हम उसके solution तक पहुंचने की कोशिश करते हैं तो research के कुछ objectives हैं जो के examination के लिए बहुत important होते हैं तो primary objectives है तो discover new facts अब कोई topic है कोई problem है उससे related नई facts, नई findings अगर हम जानना चाते हैं तो research उसमें की जा सकती है investigate some existing situation or problem कोई भी problem हमारे सामने है उसका solution ढूणना या फिर वो problem क्यों हुई आगे आने वाले समय में उस problem को कैसे रोका जा सकता है इन सब चीजों के लिए हम लोग research कर सकते हैं To verify and test important facts To analyze an event or process or phenomena to identify the cause and effect relationship So cause and effect का मतलब होता है कि कोई problem हमारे सामने क्यों आई आने वाले समय में उस problem से कैसे बचा जाए क्या initiatives अभी लिए जाए ताकि future में जो next generation है वो इस problem को face ही ना करे इन सब चीजों में research हमें मदद करता है तो यह हमने अभी तक दो concepts कर लिए introduction and real So directly आप बढ़ते हैं अपने अगले topic यह और characteristics of research कि एक research में कौन-कौन से गुन होने चाहिए तो Hindi medium students के लिए भी साथ-साथ में बताती हूँ empirical empirical में आप लोगों को एक term बताती हूँ empire empire का मतलब क्या होता है किसी भी match में आप लोग ने empire देखा होगा वो क्या होता है senior person होता है जिनको बहुत जादा experience होता है and वो अपनी observation की मदद से क्या करते है वहाँ पर out है person या पर अभी out नहीं है score वो बताते हैं तो यहीं होता है empirical research में जिसमें कि हम अपने experience और observation की मदद से कुछ research करते हैं तो एक logical होना चाहिए कुछ logic होना चाहिए होता है वो cyclic होता है action research क्या है यह हम एक slide में discuss करेंगे analytical यानि की हमने जो काम किया उसको हम लोग साथ-साथ में analyze करते रहें उस पर ध्यान रखते रहें critical होता है methodical methodical होता है replicable, feasible, ethical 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 का मतलब क्या होता है नैतिकता कि जितने भी कुछ rules and regulation होते है research को ले करके उनको अगर हम अच्छे से follow करते हुए research करेंगे तो definitely हमें उसका अच्छा solution ही मिलेगा next topic आ जाता है steps in research research में different steps होते हैं जो कि अगर हम अच्छे से follow करेंगे तो easily without any problem हम अपने solution तक बहुन सकते हैं पहला step है identification of research problem अब देखो research यानि कि अनुसंधान किसी person को क्यों करना होता है किसी भी चीज की research तब होती है अगर उससे related कोई problem हमारे पास होगी अगर मेरे पास कोई problem ही नहीं है हमारे पूरे world में पूरे इंडिया में या society में कोई problem ही नहीं है क्या समस्या है ताकि हम उसका solution ढून सके उसके बाद दूसरा step आता है literature review यानि कि same problem से related जो भी पहले साहित्य लिखे गए है या फिर किसी और ने उससे related research की हुई है वो हमें पढ़ना बहुत जरूरी होता है क्योंकि कई बार क्या होता है कि माल लीजे कि ABC नाम के कोई problem है यह problem मेरे सामने है और मैं सोच जी हो कि यह तो बहुत बड़ी problem में इसका solution में research करके ढून लोंगी लेकिन अगर हम research literature review कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि already किसी ने इस पे research की है या फिर नहीं की है अगर किसी person ने इस पे already research की होगी तो उसके literature को हम पढ़ेंगे and हमें idea हो जाएगा कि उन्होंने इसका solution ढूंदा था कि नहीं ढूंदा था उनको इसके दौरान क्या-क्या problem फेस करनी पड़ी थी then we have formulation of hypothesis यानि की परिकल्पना बना लेना preparing research design data को collect करना future data collect किया है उसको analyze करना अचैसे visualization करना Journalization and interpretation उसके बाद report बनाना and last में आता है निशकर्ष यानि की conclusion तो यह आप देख सकते हो research कि step से related most expected question है जो की 2023 exam में जरूर पूछा जाएगा इसका देखो यहाँ पे मैंने 6 options दिये हैं आपने बताना है कि इन में से correct answer कौन सा है इस answer आप मुझे comment करके बताईए मैं वहाँ पर ही आपको बताऊंगी कि यह सही है या गलत है next topic आजाता है research article यानि कि शोध का आलेक so research article reports on the results of original research reviews its contribution to knowledge body in a specific field and publishes it in a peer reviewed general simple से language में इसको हम समझते हैं research article क्या होता है इसको हम लोग कई पार empirical और primary source भी बोलते हैं यानि कि प्रात्मिक जगा है जहां से हम किसी भी research के बारे में जान सकते हैं research article एक journal article होता है यह एक journal article होता है in which authors report on research they did अब मालीजे मैं क्या कर रही हूँ मैं research कर रही हूँ कोई भी topic पर किसी भी social problem पे मैं research कर रही हूँ अब मैंने अपनी research के दौरान क्या-क्या किया क्या problem मेरे सामने थी और कैसे मुझे इसका solution मिला इस पे छोटा सा article जो लिखा जाता है वो research article के अंदर लिखा जाता है research articles are always primary source whether or not a research article is peer reviewed depends on general that publishes it तो इसमें typically क्या-क्या चीजें होती है इसमें होता है हमारे research से related introduction उसके बाद होता है इसमें methods की किस-की तरीके की research को हमने यहां पे use किया उसके बाद आता है कि research के methods यूज करने के बाद क्या हमारे पास result आया and फिर उससे related discussion आती है कि जो काम हमने यहां पे किया वो beneficial है उससे related हमें कोई फायदा हो सकता है यह नहीं हो सकता तो यह सारे चीजे research article के अंदर आती है इसका benefit क्या होता है कि माल लीजे कि मैंने 2019 में किसी भी social problem को लेकर के research की अब 2023 में मेरे students जो यह video देख रही है उनका अब लोग भी माल लीजे सेम ही social problem पर research करने के बारे में सोच रहे है तो आपको अगर देखना होगा कि अंकीता मैंने कैसे research किया था क्या-क्या process फॉलो किया था तो आप मेरा research article देख सकते हो इससे आपको benefit हो जाएगा तो यह इसका major objective होता है correct so I hope यह topic आपको बिलकुल समझ आ गया है तो students यह जो series में आपके लिए लेकर आई हूँ कि 20 minutes में हम 20 concepts को cover करेंगे अगर आपको यह concept समझ आ रहा है और आपको लगता है कि इससे आपके अच्छे से revision हो रही है आप में इसको continue रखो तो आप मुझे जल्दी से comment कर दीजिए ताकि मैं next units जो है remaining units उन पर भी इसी तरह के videos आपके लिए लेकर के मदद से कर सकते हो next आ जाता है फिर हमारे पास topic जिसका नाम है research thesis thesis जिसको के dissertation के नाम से भी जाना जाता है हाला कि इन दोनों में थोड़ा सा difference होता है क्या difference होता है students यह homework है thesis or dissertation में क्या difference होता है यह मुझे जल्दी से comment करके आप लोग बता दीजिए अगर आपको आता है तो भी बताइए नहीं आता है तो भी बताइए इस पे एक short video में लेकर आऊंगी thesis or dissertation एक text होता है that describes the author's work and result in support of an application for an academic degree or professional qualification so as a researcher आप लोग जिस भी काम पर research कर रहे हो जिस भी topic पर research कर रहे हो उसकी आपकी क्या report आई क्या आपने research किया ठीक है उससे related एक application type होता है जिसकी basis पे आप लोगों को अपनी PhD की degree provide करवाई जाती है ठीक है तो यह होता है research thesis अगर हम simple language में बोले only after completing the research research complete होने के बाद ही इसको finalize किया जाएगा और इसी को देख करके आप लोगों की degree आपको मिलती है next आजाता है the two most important and commonly used formatting styles ठीक है इस आप देखो research thesis या research में जो कुछ भी चीज़ें होते उसको कैसे लिखा जाता है उसके दो formats होते है MLA और APA general यह दोनों format सिर्फ exam के लिए important है जब actual में आप लोग PhD करने जाओगी तो वहाँ पी students आप लोग जिसमें university से PhD करते हो वही आपको format बताते है so MLA का format full form है modern language association APA का मतलब है American psychological association correct तो यह क्या होता है work cited होता है reference list होती है इसमें आपको यही आद रखना है next is different types of research जिसमें की पहला आता है fundamental जिसको की basic research बोला जाता है and इसको हम लोग pure research भी बोलते हैं जिसमें सिरफ हम knowledge को collect करते हैं कहीं use नहीं करते then we have applied research applied research किसी भी particular question के solution को ढूणने के लिए use किया जाता है and action research होता है सिरफ solution ढूणना नहीं immediate कहीं पे हम लोगों को अगर action लेना है तो उसके लिए action research use होता है जिसे मेर सामने कोई problem आगे है हम इसको solution ढूणनगे सिरफ दिमाग में नहीं सोचूंगी उसको actual में हम use करेंगे actual में practical करके देखेंगे then we have qualitative and quantitative research so qualitative है deal करता है words के साथ and उन words के meanings के साथ then we have deductive and inductive research deductive क्या होता है अपर लेवल से नीचे की लेवल पे आएंगे तो वो deductive होगा नीचे के लेवल से उपर के लेवल पे जाएंगे तो वो inductive होगा correct so inductive reasoning की अगर पहले बात करें inductive reasoning aims at developing theory theory development की कहीं पे बात आती है तो वो हम inductive reasoning की बात करते हैं जबकि deductive reasoning कि इस पे focus करता है यह उसकी testing पे focus करता है जो existing theory है उसकी testing पे focus करता है deductive reasoning next आच आता है फिर हमारे पास sampling so sampling क्या होता है sampling अब देखो मालीजे मुझे अपने research के लिए लोगों से overview लेने है रोगों के reviews लेने है and मैं research के लिए किसी social problem की research के लिए चली गई किसी college में जहां पे 10,000 students थे तो अब 10,000 students questions पूछना तो possible नहीं है तो हम क्या करते हैं 10,000 में से 100 students को select करेंगे तो वो किस basis पे select किया जाता है यह हो गया sample ठीक है 10,000 के है total population है 100 क्या है sample है तो दो तरीके से उसको किया जाता है एक होता है probability एक होता है non-probability तो इनके नाम आपको याद होने चाहिए convenience, judgmental, जिसको purposive भी बोलते है, snowball and quota sampling probability में आता है stratified, systematic, cluster and simple random sampling detailed video इस topic पर मैं लेकर के already आई हूँ, अगर आपने वो नहीं देखी है तो मुझे comment कीजिए, मैं आपके साथ share कर दूँ then we have hypothesis, hypothesis का मतलब परिकल्पना करना, अब किसी problem में मैं फसकी, उसके solution के लिए directly तो मैं किसी track पे नहीं चल परती हूँ पहले हम idea लगाते है कि मैं यह करूँ या फिर मैं यह काम करूँ कि मिरको solution मिल जाएगा तो इस चीज़ को बोलते है परिकल्पना करना परिकल्पना का exact अगर हम लोग देखें तो यह बहुत important होता है research में किसी problem में फसकी तो हमें solution तक जाने के लिए देखना पड़ता है यह practical करें यह practical करें यह practical approach को try करें परिकल्पना basically testing जरूरी होती है hypothesis की जिसमें दो चीज़े होती है null hypothesis and alternative hypothesis testing की बाद में बात करेंगे दो types है null and alternative तो null क्या बोलता है none बोलता है no difference null बोलता है boys and girls के बीच में कभी कोई difference नहीं है ये एक example है null hypothesis का कि no difference होता है हर एक चीज में boys girls equal है black and white equal है ये ऐसे बोलता है alternative hypothesis क्या करता है ये proper तरीके से बताता है कि exactly किस तरह से काम चल रहा है ठीक है अगर हम लोग null को accept कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है in case अगर हम लोग null hypothesis को accept नहीं करते तो हमारे पास सिरफ alternative hypothesis को ही accept करने का option रहता है जिसको की परिकल्पिक परिकल्पना के नाम से जाना जाता है correct alternative hypothesis states your research prediction of an effect or relationship ये बोलता है कि दो चीजों के बीच में difference होता है so next अगर हम लोग बात करें type 1 and type 2 error की तो इसको समझाने के लिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बताती हूँ कि type 1 error क्या होता है so type 1 error को बोला जाता है false positive and type 2 error को बोला जाता है false negative correct so अगर हम लोग यहाँ पर आप देखो test rejects null अगर हम लोग null hypothesis को reject कर देते हैं ठीके हमने क्या कर दिया null hypothesis था उसको हमने reject कर दिया लेकिन actual में वो true था true hypothesis को हमने गलती से reject कर दिया तो वो type 1 error है जिसको की false positive बोला जाता है तो इस तरह से इस table पर आप देख सकते हो उसी के साथ अगर हम लोग null hypothesis को false कर देते हैं जबकि वो correct था तो वो effective existence के अंदर आता है test accepts null जब हम null hypothesis को accept कर देते हैं तो वो correct decision होता है जिससे extra कोई फरक नहीं पड़ता and वो type 2 error होता है जिसको की false negative के नाम से जाना चाता है next we have research ethics research की नैतिकताओं होती है research की नैतिकताओं में कुछ चीज़ें important होती है जैसे कि हम लोगों को honesty रखनी चाहिए इमानदारी के साथ research करनी चाहिए जो हमारा data आया है जो हमारा result आया है उसमें मिलावट नहीं करनी चाहिए कई बार क्या होता है मालीचे वो बोलते है कि research करके आओ and उसका minimum average point 0.05 होना चाहिए and मेरा आगया 0.03 तो research ethics हमें बोलता है कि उसको confidential रखना है थोड़ा private रखना है हर एक चीज सबके साथ share नहीं करनी है या फिर अगर हम किसी के पुरानी research से मदद ले रहे हैं उनकी thesis या paper से मदद ले रहे हैं तो वहां पर भी हमें जूट कहीं बोलना है कि हमने ये खुद किया हमें वहां पर as it is लिखना है कि हमने कहीं से मदद ली है इसे से चोटे-चोटे rules होते हैं जो कि research ethics के अंदर आते हैं कि हम लोगों को यहां पर loyal रहना है respectful रहना है transparency होनी चाहिए fairness होनी चाहिए leadership होनी चाहिए ये सब चीज से आती है research ethics के अंदर अगला आज आता है topic questionnaire questionnaire यानि कि प्रशनावली अब देखो आप लोगों ने बहुत जगा देखा होगा social media पर भी कि लोग एक interview रेते हैं public में चाहिए लोगों से कुछ पूछते हैं कि अपने prime minister के बारे में बताओ इस तरह के छुट-छुटे questions यह क्या होते हैं यह क्या होते हैं कि हम पब्लिक में जाते हैं और उनसे पूछते हैं यह inquiry हो रही होती है कि इस तरह के questions हम यह भी चाहन सकते हैं कि हमारे जो youth है जो young generation है उनक अपनी country के ministers या अपनी संस्कृती के बारे में कितना पता है तो इस तरह के questions जो होते हैं survey, interview यह सब इसमें आते हैं इसमें छोट-छोटे questions पूछे जाते हैं then we have question के types closed-ended and open-ended questions so closed-ended questions क्या होते हैं जिसमें कि सरफ किसी से yes or no, true or false इस तरह की questions पूछे जाते हैं open-ended होता है किसी से पूरा reason अगर हम यह class पसंदा रही है इसका सबसे अच्छा कारण बताईए कि आपको इस class में सबसे अच्छा क्या लगा तो वह हो गया open-ended question जिसके answer आप मुझे comment करके बताऊगे कि आपको इस class में क्या अच्छा लगा या क्या बुरा लगा next है हमारे पास variables variables क्या होते है variables कुछ भी हो सकता है कोई परसन कोई प्लेज कोई जगा कोई सामान कुछ भी हो सकता है दो variable है a and b यह variable अगर एक दूसरे पर निर्भर है कि अगर मैं एक को delete कर दो तो दूसरे भी खतम हो जाएगा तो वह होते हैं dependent variable यानि कि निर्भर चर previous year questions में आपके साथ share किया है जो कि exam में जरूर आएगा ही आएगा then we have position paper position paper क्या होता है यह ऐसा होता है जिसमें कि it is an essay that presents an arguable opinion about an issue किसी problem को ले करके opinion है कोई highlighted issue है उसके बारे में यहां पे लिखा जाता है typically यह किस पे काम करता है कोई भी politics है law से related है academics से related है इस तरह की जो चीजे होती है उनके लिए position paper को generally use किया जाता है so communication जिसको की हिंदी में संचार बोला जाता है इसका मतलब होता है exchange of ideas अब मेरा नाम है अंकीता मैं आप लोगों की कौन हूँ मैं आप लोगों की teacher हूँ आप ABC नाम के कोई भी मेरे students हो ठीक है so मैं अपने ideas अपनी information अपना knowledge अगर आप लोगों के साथ share कर रही हूँ तो उस चीज को बोला जाता है communication so as a teacher अगर मैं अपना knowledge आप लोगों को online session में जैसे कि अभी आप ये देख रहे हो इस तरह से share करूँ या फिर offline यान की classroom session में अपना knowledge और ideas share करूँ तो किसी भी तरह के sharing of ideas sharing of knowledge इस चीज को बोला जाता है communication वर्बल और non-verbal हो सकती है यानि की मौखिक और गैर मौखिक हो सकती है verbal communication क्या होती है जिसमें की हम बोल कर अपनी बात बताते हैं जिसमें की words का use किया जाता है जैसे की अगर class में मैं किसी student को बोलू sit down मैंने जैसे अभी बोला sit down तो ये क्या है ये verbal communication कि मैंने आप लोगों को मूह से words की मदद से कुछ कहा है दूसरा आता है non-verbal जिसको की गैर मौखिक बोला जाता है non-verbal में हम लोग words का प्रयोग नहीं करते इसमें हम use करते हैं symbols का इसमें हम use करते हैं signs का यानि की इशारों का अब जैसे किसी student को बैठने के लिए मुझे कहना है तो मैं हाथ से इशारा कर सकती हूँ sit down के लिए मूसे मैंने कुछ भी नहीं बोला that is taken under the category of non-verbal communication next we have it involves sender message, medium, channel receiver, response and feedback तो कभे भी communication अगर करना है तो उसके लिए इन सब चीजों की जरूरत होती है इन सब को हम detail में आगे discuss अभी करने वाले हैं तो इसी कि अपने अगले topic यह और जो की है characteristics of communication यानि कि संचार के लक्षन क्या क्या होते हैं सो संचार में सबसे important part होता है exchange of ideas यानि की विचारों का अदान प्रदान्स में होता है अब दो लोग बातचीत कर रहे हैं अब देखो students A और B बात कर रहे हैं वो कोई भी बात हो सकती है हो सकता है कि A ने B को कोई story सुना दी हो सकता है A ने B को UGC net paper 1 के बारे में बता दिया हो सकता है A ने B को global online channel के बारे में बता दिया ठीक है कोई भी reason हो कुछ भी चीज हो सकती है so exchange of ideas हो सकते हैं कोई भी बात बता रहे हैं या आज उनके साथ सुभा क्या हुआ यह कोई story सुना रहे हैं तो इस सब चीजों को communication के अंदर रखा जाता है communication को successful कब माना जाता है जब वो two-way communication होती है अब देखो जैसे कि A ने B को बता दिया मान लिजे A ने B को बोल दिया कि हाँ मैं UGCnet की तयारे global online YouTube चानल से करता हूँ और B ने उसका response ही नहीं दिया B ने A की बात को ignore कर दिया तो वो एक अच्छा communication नहीं माना जाएगा एक two-way communication कब होगा जब एक person कोई knowledge share करता है और दूसरा person उसके response में कुछ बोलता है जैसे मान लीजे A ने बोला कि मैं global online से paper one के preparation करता हूँ और वहीं B ने भी बोल दिया कि हाँ मैंने भी global online का course खरीदा हुआ है और मेरे exam qualify हो गया था इस तरह से क्या हो गया एक successful communication ही हो गया next is continuous process communication संचार क्या है continuous process है जो कभी भी नहीं रुपता A ने B को कुछ बात बता दी B ने C को कुछ बात बता दी या फिर C ने फिर B को कुछ बात बता दी इस तरह से communication continue होता ही रहता है next is cooperative यानि कि सहयोगी communication का effective तभी माना जाता है जब उसमें जितने भी लोग involved हैं वो एक दूसरे को cooperate करें अब देखो जैसे students मैं अपने sessions में आपको पता होगा कि हर बार मैं बहुत सारे homework questions आप लोगों को देती हूँ है ना सो मैं तो यहां से बोल देती हूँ कि students यह homework question है इसका answer मुझे comment करके बताईए अगर आप लोग उसका reply मुझे comment करके देते हो तो वो क्या हो गया वो एक पूव एक communication हो गया कि आप लोग मेरी बात सुन रहे हो आप लोग मेरे साथ cooperate कर रहे हो मेरा सहयोग दे रहे हो अब जैसे मैं आपको बोल रही हूँ कि अगर students आपको यह session पसंद आ रहा है और आप चाहते हैं कि इसी तरह के sessions को मैं continue रखूँ तो आप मुझे comment करके all the best यह कुछ भी comment कर सकते हो तो यह क्या है यह सहयोगी communication होता है कि आप लोग मेरा सहयोग दे रहे हो मुझे मदद कर रहे हो यह जानने में कि मेरे sessions actual में effective है actual में आप लोगों को पसंद आ रहे हैं या नहीं आ रहे है next है clear और concise first और संक्षिप यानि कि जो बात है उस बात को बिलकुल clearly उसका मतलब बताना आपने देखा होगा बात चीत करते समय कई बार क्या होता है मैं किसी और तरीके से आपको कुछ बात बता रही हूँ आप उसका कुछ होरी meaning निकाल लोगे for example अगर मैं आपको बोल रही हूँ कि आज आप बहुत अच्छे लग रहे हो इसका मतलब क्या है कि मैं आपकी तारीफ कर रही हूँ लेकिन हो सकते है कि आप इसको ये समझो कि अच्छा मैं आज ही अच्छे लग रहा हूँ रोज शायद मैं अच्छा नहीं लगता इस तरह से आप बात का अलग meaning निकाल सकते हो तो जो भी communication करते हैं उसमें आपकी बात बिल्कुल clear होनी चाहिए and concise होनी चाहिए concise का मतलब यह होता है कि जो main बात है वो बताओ कई लोग आपने देखा होगर बात करते करते topic कुछ और होता है वो बातों बातों में कहीं और से और ही निकल जाते है तो वो चीज अगर होती है तो communication एक अच्छा communication नहीं माना जाता next is direct and indirect so A and B directly एक दूसरे के साथ बात कर सकते हैं indirect क्या हो सकते हैं कि वो chat के through कर रहे हैं video call के through कर रहे हैं या फिर A ने B को कुछ information दे दी B ने C को information दे दी जैसे कि senior manager ने अगर बिल्कुल intern यानि कि जो fresher candidate है उनसे बात करनी है तो वो direct बात करेंगे उनके साथ indirect बात क्या होगे वो अपने junior को बोलेंगे वो अपने junior को बोलेंगे फिर जाके freshers candidate से यहां पर वो contact करेंगे ठीके so I hope यह characteristics सावच्छ जा समझ गए हो next अगर हम बात करें seven C's of effective communication मुद्दा होता है जो हमारी main बात होती है उसको कैसे short तरीके से and effectively बताना है यहां वहां नहीं बटकना है that is important then we have concreteness यानि की स्थूलता, concrete में effective लेकिन थोड़े शब्दों में चीज़ को बताओ, बिल्कुल correct information होनी चाहिए, consideration यानि की सोच विचार करके आपको कोई बात बतानी है कई बार होता है, हम किसी को कोई बात बता देते हैं, उसके बाद हमें लगता है कि अरे बाप रही है, बात तो नहीं बतानी चाहिए दी तो वो consideration होना बहुत ज़रूरी है clarity की मैं क्या बता रहा हूं, मैं किसको बता रहा हूं मेरे बताने के पिछे क्या reason है everything should be clear to sender as well as receiver courtesy यानि की शिष्ट चार होसमें होना चाहिए then we have completeness की जो भी message आप दे रहे हो वो complete होना चाहिए वो informative होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आदी बात बता दी, आदी बात शोड़ correct, तो यह seven C's बहुत important है next is exam में देखो students यह नाम याद रख लेना, exam में question आता है कि जैसे आपके पास चार option दिये है आपको पुछा जाएगा कि इन में से कौन सा एक effective communication का C नहीं है, तो हो सकता है correctness की जगा इसमें कुछ और option दिया हो, तो आपको इसको अच्छा से समझ लेना है next है process of communication communication, बात चीत करने के लिए किसके जरूरत है, sender की अब sender कौन है, A है चलो अंकिता रख लेते हैं sender कौन है, अंकिता है, मैं आप लोगों को कोई बात बताने वाली हूँ मैं आप लोगों को UGIS Inet Paper 1 के बारे में अभी बताने वाली हूँ तो sender भी हो गया, message भी हो गया message क्या है, UGIS Inet Paper 1 की बात जो मैं आपको बतानी है encoding क्या हो गया, अब encoding का मतलब यह है कि मैं किस language में आपको बताओं, Hindi में बताओं, English में बताओं Marathi में बताओं यह जिस भी language में मैं बोल सकती हूँ, मेरी जो regional language है उसमें बताओं, तो वो encoding हो गया media मतलब मैं किस तरह से बता रही हूँ, मैं आपको सामने बैठ कर बता रही हूँ mobile के थूँ बता रही हूँ कैसे message आप तक पहुचाना है यह भी decide कर दिया, language भी decide कर दिया अब सबसे जरूरी चीज़ कौन है receiver, receiver कौन है मेरे students है, आप सभी receivers हो अगर आप लोग नहीं हो तो यह मेरा message, language यह सब बिकार है, उसके बाद आगया decoding, decoding क्या है, अब देखो मैंने, मान लीजे, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, English and Hindi दोनों languages में, decoding में बहुत से students हैसे होंगे, जो कि इस चीज़ को pure Hindi में ही consider करते हैं, जो कि इसको pure English में ही consider करते हैं अपनी language के conversion के according और इसको यहाँ पे use करते हैं then we have feedback, जो कि बहुत important होता है communication में लेकिन मेरे students कभी भी feedback मुझे नहीं देते, feedback क्या होगा यह पूरा process हमने कर दिया feedback होगा जब आप मुझे comment करोगे कि yes ma'am, यह session अच्छा था या फिर आपको किसी topic पर चाहते हो कि मैं आपके लिए एक session लेकर आओ, वो topic का नाम लिख सकते हो, या फिर आप feedback में यह देख सकते हो कि यह topic आपको अच्छे से समझ आ गया, इस series को मैं continue रखूँ, लिके कुछ भी मेरे sessions are related, मेरी communications are related, इसे भी चीज़ को लेकर कि आप अगर comment करते हो तो उस चीज़ को यहां पर feedback माना चाहेगा जो कि एक process का एक communication का process है right, so I hope यहां से इस तरह से example से आप लोग अच्छे से हरे concept को समझ गए हो, कोई doubt है तो भी बता सकते हो comment करके next we have barriers in effective communication so, प्रभावी संचार में बाधाई कौन कौन सी होती है अंकिता मैम फिर से इम example में ले रही हूँ, अंकिता मैम ने अपने UGCnet paper 1 students को बहुत important information बतानी थी, लेकिन बीच में क्या हो गया, barriers आ गए barriers पहले हो सकते हैं organizational barriers physical barriers, psychological barrier language, cultural, attitudinal organizational barriers को बाद में देखते हैं पहले में आप लोगों को language barrier बताती है जो कि बहुत easiest है, ठीके language barrier कैसा हो गया, जैसे कि देखो मैं आपको English and Hindi दोनों languages में पढ़ाती हूँ, बहुत स्टूडेंट्स ये comment करते हैं कि मैम प्यॉर English में ही आप revise किया करो, बोला भी English में करो, ये कई बोलते हैं कि sender किसी language में बोल रहे है and receiver जो है उस language को समझ ही नहीं पा रहे तो ये एक बीच में बाधा आ गई कि जो मैं बताना चाहती थी जो मैं पढ़ाना चाहती थी वो मैं अच्छे से आपके तक बात नहीं पहुंचा पा रही हूँ, या फिर मैंने में हूँ, ठीक है आप लोग हो उडिसा में, correct तो ये क्या है, ये एक physical barrier आ गया, बहुत दूर आप लोग हो, directly में आप लोगों के साथ यहां से बात नहीं कर पाँगी तो ये physical barrier है, organizational barrier होता है कि organization हमारी organized अगर हम तरीके से बात करते हैं या नहीं करते हैं, psychological आगया किसी का mental level अब UGCNet paper 1 मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, आप लोग उसको समझ रही हो क्योंकि आप उस level के students हो, अब किसी first class के बच्चे को अगर मैं UGCNet paper 1 की तयारी करवाऊं तो वो effective होगा, वो नहीं होगा, so psychological barrier रही होता है कि हमें देखना चाहिए कि किस level पर हमें किस person के साथ कैसे communicate करना है next we have cultural barrier दो लोगों का अगर culture, दो लोगों की अगर Sanskrit ही अलग हैं, तो वो एक दूसरे की भाशा ही नहीं समझ पाएंगे वो एक दूसरे की examples एक दूसरे की भावनाई ही नहीं समझ पाएंगे correct, then we have attitudinal barrier, दो लोगों के बीच में same एक level होना चाहिए एक same वेवहार होना चाहिए इस चीज का भी फरक पड़ते हैं, आपने देखा होगा कि opposite nature वाले लोग बहुत कम हो पाता है कि आपस मैंसे से बातचीत कर सकें एक A है, जो की बिलकुल cool and calm personality का person है and B है, जो की एकदम गुसे वाला person है, तो इस तरह के different attitude वाले लोग जनरली अच्छे से communicate नहीं कर पाते, तो ये भी एक barrier ही होता है next आता है हमारे पास different types of communication जिसमें verbal and non-verbal are most important verbal जैसे कि मैंने बताया शब्दों का प्रयोग जिसमें किया जाता है अब A और B यहाँ पे देखो इन्होंने भी कुछ बोला, इन्होंने भी कुछ बोला verbal, non-verbal इन्होंने handshake करके ही बोल दिया, okay deal done हो गई यहाँ पे, ठीक है communication, inter-personal होता है जब एक person किसी दूसरे person से बात करता है, इसमें एक से ज़ादा लोग include नहीं होते हैं, जिके inter-personal होता है जब एक person अपने आपसे ही बात करते है, अब यह मत बोलना कि एक person अपने आपसे बात کر रहा है तो वो पागल है, ऐसा नहीं है अब देखो हम लोग मन में सोच रहे हैं कई बार होता है ना मन में हम कुछ सोचते हैं या फिर हम जैसे बैठे हुए हैं अपने आप से गाने गा रहे हैं या कई बार हम बैठी हैं अपने आप से रिविजिन कर रहे हैं कि आज हमने क्या पढ़ा यह सारे चीज़े क्या होती है, यह शीशे के आगे खड़े हो कि हम कुछ डायलोग बोल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, इंट्रा पर्सनल, यानि कि एक पर्सन अपने आप से बात कर रहा है, आप इसको ऐसे एक्जामपल रखो, ठीक है, अब देखो, स्पेलिंग से याद करेगी, अगर पसंद आई है, ऐसे ही छोटी-छोटी से ट्रिक्स चाहते हो, तो कॉमेंट जरूर कीजेगा, एक सेपरेट सेशन लाऊंगी, जिसमें सरफ ऐसी ही ट्रिक्स पर हम फोकस करेंगे, जिसमें जैसे की मीटिंग है, ग्रुप में ये बहुत सारे लोग हैं, सब को पूरा अधिकार है बोलने का, सब अपने आइडियाज शेयर कर सकते हैं, मास कम्यूनिकेशन क्या होता है, इस तरह की कम्यूनिकेशन में एक इनसान बोलता है, बहुत से लोग सुनते हैं, जैसे की आपने मोदी जी का भाशन सुना होगा, वो सिरफ स्टेज पे रह करके बो communication है तो इन चारों में से कौन से टाइब की communication इस समय हमारे session में चल रही है ये मुझे comment करके बताईए मैं आपको वहीं पर बताऊंगे कि आपका answer सही है या गलत है next we have horizontal vertical and diagonal ठीक है so सबसे पहला ये वाला जो communication है ये है vertical communication जब माल लिजे किसी company के HR किसी fresher employee के साथ बात कर रहे है यानि कि upper level के जो employee है वो किसी junior level के employee से बात कर रहे है ठीक है next we have horizontal horizontal communication horizontal में क्यों होता है equal level पे बात करते है माल लीजे हमारे पास जैसे हमारी company में अलग-अलग verticals है एक section है जो कि UGISnet की तयारी करवाते है एक section है जो कि maharashtra set की तयारी करवाते है ठीक है माल लीजे एक session है जो कि PhD entrance examination की तयारी करवाते है तो तीनों ही sessions के तीनों ही verticals के जो HR है ये अपस में अगर communicate करेंगे तो ये क्या हो जाएगा ये horizontal communication हो जाएगा then we have diagonal communication जैसे कि ये देखो UGISnet, MH set और PhD ये तीनों वर्टिकल्स के candidates है ये HR है ठीक है यहाँ पर उनका junior staff है तो ये क्या कर रहे है माल लीजे PhD channel के HR ने UGISnet वाले किसी educator से कोई बात कर दीक है तो इस तरह से यहाँ पर communication होता है जिसको की बोला जाता है diagonal communication next we have downward and upward communication downward same upper level से lower level जैसे कि school के principal ने अपने school के staff से बात की उन्होंने कोई notice जारी किया जो कि उन्होंने directly students को नहीं बताया उन्होंने अपने school के staff को बता दिया वो staff के आगे responsibility है कि वो अपनी अपनी class में जाकर के students को वो बात बताए similarly अग students को school के किसी भी management से related को issue है तो students directly principal के पास नहीं जाएंगे वो डर रहे है principal को बताने से तो वो के करेंगे वो अपनी class teachers के पास बताएंगे class teacher आपस में बात करेंगे and then वो principal के पास जाकर के बताएंगे कि बच्चों की यह यह queries है तो यह हो गया upward and downward उपर की और और नीचे की और संचार ऐसे होता है next we have classroom communication कक्षा में संचार क्या होता है कक्षा में संचार एक teacher और एक student के बीच में होता है इसमें क्या होता है सबसे ज़्यादा information share होती है classroom communication में knowledge को develop किया जाता है ठीक है teaching aptitude में इसको detail में discuss किया है मुल्यांगन बहुत जरूरी है सो classroom में रेखो teacher ने students को पढ़ाया and फिर session के end में students को बोला कि बताओ आज जो हमने पढ़ा वो समझ आया आगर समझ आया तो मुझे फटा-फट से बताओ कि क्या क्या चीजे आज हमने पढ़ी या फिर class के end में students teacher को बताएंगे कि आज मैम आपने जो कुछ भी बढ़ाया हमें कुछ भी समझ नहीं आया इसको आप कल फिर repeat कीजेगा यह सब क्या है यह सब evaluation है यह सब feedback है तो हमेशा communication जब two way होता है वो तभी clear माना जाता है one way communication में questions नहीं पूछे जाते doubts clearing session जो है उसमें थोड़ी से problem रहती ही है correct तो यह होता है classroom इसी के साथ अब शुरू करते हैं ICT की basic definition से सबसे पहले students आपको ICT की full form पता होनी चाहिए जो की है information and communication technology information का मतलब क्या होता है सूचना कहीं से भी हमें सूचना मिलती है and internet की मदद से हम लोग communicate कर सकते हैं यानि कि संचार कर सकते हैं बातचीत कर सकते हैं and technology की मदद से हम लोगों को कहीं जाने की जरूरत नहीं है हम लोग घर बैके ही information भी collect कर सकते हैं और किसी से बातचीत यानि की communicate भी कर सकते हैं तो ये मतलब होता है information and communication technology का इसके अंदर internet, electronic devices, computer, radio, television या फिर latest technologies जो भी हैं वो सारी चीज़ें आ जाती हैं तो ये था हमारा पहला topic जिसमें हमने basic अब हमारा अगला topic है main four components of computer system तो computer अगर आप लोग पहली बार पढ़ रहे हो तो students आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि computer के main कौन-कौन से parts होते हैं तो इस तरह की जो screen आपके सामने आती है ये होता है monitor ठीक है ये होता है keyboard then we have mouse तो mouse भी दो तरह के होते हैं एक wired, एक wireless, correct? then we have speakers यहाँ पे आप देख सकते हो and यहाँ पे है ये CPU इसको computer लिखा हुआ है लेकिन ये क्या है CPU है and here we have printer so printer और speakers को add करना या नहीं करना ये आपकी अपने requirement होती है इसके अलावा keyboard, mouse, monitor and CPU ये parts compulsory होते हैं इन में से अगर एक भी part missing है तो हमारा computer अच्छे से काम नहीं करता तो ये सभी parts को हम अब detail में discuss करने वाले हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे input devices, output devices, processing devices and storage devices तो input devices वो devices होती हैं जिसकी मदद से हम data को enter कर सकते हैं अब जैसे कि मैं बोल रही हूँ मेरी जो आवाज है वो मेरे laptop के mic के through जा रही है तो mic क्या हो गया? input devices होगी अब आप लोग अपने computer या mobile में मेरा ये session देख रहे हो तो आप लोगों को अवाज बाहर को आ रही है यानि कि output device से आ रही है तो output device क्या है? speakers है जैसे कि ये जो computer की screen होती है जिसको monitor बोला जाता है computer के अंदर जो कुछ भी होता है वो हमें यहाँ पे दिखाई देता है यानि कि ये output है ये output device है keyboard क्या है? keyboard एक input device है क्योंकि इससे हम जो कुछ भी enter करेंगे जो कुछ भी इसमें दबाएंगे वो सारी चीजे हमारे computer के अंदर चली जाएंगी similarly mouse भी क्या है? input device है अब अगर हम CPU की बात करें CPU क्या है? ना ही ये input device है ना ही ये output device है CPU को बोला जाता है brain of computer यानि की computer का दिमाग अब मेरे हाथ काम कर रहे है मैं जिसे बोल रही हूँ मैं मुह से बोल रही हूँ लिख रही हूँ ये देखो मैं कुछ भी लिख रही हूँ तो मैं हाथों से लिख रही हूँ लेकिन ये सारी instructions मुझे कौन दे रहा है ये सब instructions मुझे मेरा दिमाग दे रहा है वैसे ही computer में हम चाहे printer से कोई print out निकलवाए monitor में कुछ गाने चलाए ये सारी चीज़ों के पीछे कौन होता है CPU होता है इसी के साथ अब बात करते हैं अगले topic की जो कि है input device so input devices मैंने आपको बता दिये कुछ examples हैं जो कि exam में पूछे जाते हैं इससे related कैसा question आता है वो भी अभी हम discuss करेंगे so input devices में पहला है keyboard दूसरा है mouse के अंदर जा रही है वैसे ही joystick होता है ये gaming के लिए use होता है track wall भी use होता है then we have scanner यानि की कोई कागस आपके पास है उस कागस को अगर आपने image की format में enter करवाना है अंदर रखना है अपने computer में या laptop में scanner यूज होता है touchscreen mobiles आप यूज करते हो तो वो भी क्या है input device है webcam जो camera होता है वो भी input device है तो ये list आपको याद रख लेनी है next we have output devices जो की हमें results बाहर display करवाती है तो display करवाने के लिए सबसे पहले monitor headphones जिससे की अवाज बाहर हमें सुनाई देती है screen projector यानि की computer के अंदर जो कुछ भी चल रहा है वो हम wall पर इसकी through देख सकते है तो ये हमें result आउट करके दे रहा है printer क्या करता है computer के अंदर जो photo है जो भी paper है उसको एक कागस में हमें निकाल कर देता है similarly plotter होता है printer plotter same ही family से belong करते है sound card, speaker, video card ये सब हमने बता दिये GPS location तो ये सब क्या है ये सब के सब output devices है अब next topic आता है keyboard आप बोलोगे keyboard तो आ गया मैं हम already हमने input devices में इसको cover कर दिया लेकिन keyboard अपने आप में ये एक बहुत बड़ा topic है UGIS in at examination के लिए so keyboard पे बहुत सारी keys होती है अब यहाँ पे एक homework question note कर लीजे total number of keys कितनी होती है एक general keyboard में ये question 100% exam में आएगा तो students इस cancer मुझे आप comment करके बताई अगर नहीं आता है तो भी comment करके बता दीजे कि मैं हम इस cancer नहीं पता तो मैं वहाँ पर ही आपको reply करूँगी अगर आपको इस cancer आता है तो भी comment कर दीजे ताकि अब देखो ये जितनी भी keys है इसको छोटे-छोटे हिस्सों में divide किया गया है तो सबसे उपर वाला हिस्सा जो आता है ये आता है function keys so function keys होती है F1 से F12 तक corner वाली key जिसमें ESC लिखा होता है ये होती है escape key then we have ये बड़ा सा इसको बोला जाता है space bar यहाँ पे control button यहाँ पे control button अब आप बोलोगे कि दो बार एक ही button क्यों है अब देखो जैसे कि keyboard में ये वाला जो area होता है इसमें basic A to Z होते है ठीक है A से Z तक कि यहाँ पे alphabets होते है अगर हमें ये आधे में divide करते हैं अगर ये वाले keys को press करना है तो ये वाले control के साथ कर सकते है और बाकी के keys को press करना है तो इस control के साथ कर सकते है तो fingers easily move हो जाती है ये button क्या होता है ये होता है enter button जिससे कि हम कुछ लिखते हुए इसके बाद अगली line पर आते हैं मैंने अपना नाम लिख दिया अगली line पर आना है तो enter press कर सकते है ये वाला जो button है ये होता है back space यानि कि एक space पीछे जाना है ये होता है हमारे पास directional keys जिसको key arrow keys के नाम से भी जाना जाता है top, down, left, right ये 4 तरह की keys होती है then we have numeric keypad जिसमें कि 0 से 9 तक नंबर होते है plus, multiplication, minus, division इसे कि add the rate, percentage, and का sign, dollar का sign ये star हो गया ये जितने भी symbols होते है less than, greater than ठीक है, ये curly braces ये सारे आते हैं special symbols के अंदर correct, so I hope students यहां तक कि जो चीजें हैं आप लोग की बोर्ड के case में समझ गई हो अब homework question जो दिया है जरूर उसका reply कीज़गा next topic आता है types of printer so printer भी क्या है printer हमारे पास है एक output device इसको दो हिस्सों में बांटा गया है impact and non-impact printer impact printer होते हैं जो कि directly paper और printer की जो device होती है printer device की अंदर जो main part होते है जो print करने में हमें मदद करता है उसको ये paper के साथ touch करते हुए काम करता है इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है character and line line में दो types होते है dot matrix and daisy wheel and sorry character के दो types हैं ये and line के दो types है drum, chain and band then we have non-impact इसमें आता है inkjet, laser and thermal so ये sequence आपको याद होना चाहिए exam में पुछा जा सकता है कि chain printer कि कि कैटेगीरी में आता है next यहाँ पर देख सकते हो students यह आप लोगों के पास एक homework question है अभी हमने discuss किया कि कौन सी input devices है 4 options है, यहाँ पर देखो बहुत सारे devices के नाम इस तरह से लिखे हुए है आप देख सकते हो तो जिस भी option में सभी devices, input devices हैं वो आपका correct answer होगा तो मुझे comment करके बताईए कि क्या सही answer है next question is CPU next topic है CPU CPU का मतलब brain of computer इसको computer का दिमाग माना जाता है central processing unit इसके full form याद रख सकते हो बहुत important है examination के लिए ठीक है जितने भी data processing के काम होते हैं आपने computer पे गाना download कर रहे हो या फिर एक file दूसरी जगा पे भीज रहे हो अपने computer से तो उन सारी processing के पीछे किस का हाथ होता है CPU का हाथ होता है अब आपको अगर बाहर से देखोगे तो CPU आप लोगों को कैसा दिखेगा CPU बस एक इस box की तरह आपको दिखेगा लेकिन अंदर से CPU को further sections में divide किया जाता है पहला होता है ALU, दूसरा होता है CU और तीसरा होता है memory ALU का मतलब क्या होता है arithmetic logical unit MU memory unit, CU control unit कुछ भी चीज को store करना है Ghana download करके store कर रहे हो कोई photo app computer या laptop में डाल रहे हो तो वो memory unit के अंदर जाता है mathematics से related या कोई calculations से related काम है तो वो ALU करता है and जैसे CPU है monitor connect है, यहाँ पे mouse है यहाँ पे keyboard है, यहाँ पे speakers है printer है, कितनी सारे devices connected है इनका जितना भी काम रहता है उन सब को control and coordinate करना control unit का काम होता है so I hope students इस तरह से आप लोगों की बहुत अच्छे revision हो रही होगी super fast session है जो कि definitely, definitely इस कम समय में आपको मदद करता है अच्छा score करने में and अगर आप चाते हो कि मैं सीरीज को continue रखो ता मुझे comment कर दीजिए next topic we have is memory unit, so memory क्या होता है when the data and instructions are entered in the computer, where they are stored, ठीक है, so जो भी चीज़े instructions है, data है, जब भी computer के अंदर वो जाता है जहां पर उसको store किया जाता है उसको memory बोलते है so memory basically दो types की होती है primary memory and secondary memory prathmic and madyamik so primary memory क्या होती है primary memory को computer की main memory भी बोला जाता है जो की already पहले से ही computer के अंदर होती है ठीक है, and secondary memory क्या होती है, ये external memory होती है, जिसको add करना, या फिर नहीं करना ये एक person की अपनी choice होती है, अब आप लोग mobile लेते हो, आप लोग mobile लेते समय देखते हो कि memory पहले से होती है लेकिन अगर आपको लगता है कि उसकी memory कम है, तो आप लोग extra external memory card को use कर सकते हो तो जो पहले से memory होती है that is called primary and जो extra memory card या pen drive आप use करते हो that is called secondary memory तो ये add करना या नहीं करना student पे, user पे होता है पूरी तरह से memory को आगे बहुत से हिस्सों में divide किया गया है, जिसमें की सबसे पहले आता है register memory, जिसकों की CPU register भी बोलते हैं, level 0 पे ही आता है, so CPU register register एक smallest set होता है जिसमें की data को hold किया जाता है register जो है, वो basically store होते है, किसको use होते है, किसको store करने के लिए instructions को store करने के लिए जो भी data हमने use किया है उस data को ये store नहीं करता लेकिन उसके address को store करता है अब book में आप लोगोंने index देखा होगा, index में directly chapter ये introduction तो नहीं होती है index में सिरफ क्या होता है उस chapter का या उस topic का address होता है, वैसे ही register यहाँ पे काम करता है second आगया cache memory, जिसका एक example SRAM है, SRAM का मतलब होता है static RAM, आगे हम देखेंगे ठीक है, so cache memory क्या होती है, ये होती है, एक chip based computer component, जो की data को easily retrieve कर सकता है memory से, and cache memory जल्दी से भर जाती है, अगर आप इसको delete करना चाहो, तो immediately delete भी कर सकते हो, main memory में आप लोगों को बता दिया, magnetic disk और magnetic tapes और जो है, ये दोनो auxiliary memory के types आते हैं ये आप देख सकते हैं, प्रिवेस एर question है जिसमें की हम बात करेंगे RAM and ROM की, so देखो, RAM and ROM is questions आपको clear हो जाएगा, ROM का मतलब read only memory, read only, यानि कि इसके अंदर जो लिखा है, उसको हम सिरफ पढ़ सकते हैं उसको edit करके, change करके, कुछ नहीं उसमें नया, हम add कर सकते, RAM होता है random access memory, correct so, सबसे पहले हम RAM की बात करते हैं RAM is basically used to store the programs and data being used by CPU in real time RAM के अंदर जो भी data होता है, इसको हम लोग read भी कर सकते है and write भी कर सकते है and इसके अंदर जो data है उसको हम लोग erase भी कर सकते है यानि कि मिटा भी सकते है वो भी बार बार जितनी बार हमारा मन चाहे जितनी बार हमें ज़रूरत हो so, RAM basically दो types की होती है एक होती है SRAM, जो कि मैंने आपको भी बिताया S का मतलब है static RAM आपको आगे पता है दूसरा आता है हमारे पास DRAM D का मतलब क्या होता है D का मतलब होता है Dynamic Random Access Memory तो यह दो चीज़े important है then we have ROM ROM क्या होता है pre-recorded इसके अंदर चीज़ें आजाती है and इसमें जो भी कुछ रहेगा उसको हम delete नहीं कर सकते ठीक है एक बार जो add कर दिया वो add कर दिया उसको नहीं हम delete कर सकते अब इस question में देखो बताया गया है कौनसी statement बिल्कुल true है तो यहाँ पे statement क्यों ही सिरफ true है क्योंकि read-only memory जो है वो volatile नहीं होता वो non-volatile memory के अंदर आता है correct यहाँ पे आप देख सकते हो volatile और non-volatile के क्या definition है बहुत easy topic है next भी है which of the following represents 1 billion character so correct answer है gigabyte सब यह gigabyte क्या है अगर पहली बार computer ICT पढ़ रहे हो तो मैं आप लोगों को बता दू कि memory की कुछ basic units होती है ठीक है जैसे कि आप लोगों को daily कितना GB data मिलता है 2 GB कई लोगों को 1 GB data वाला pack होगा कई ओं को 1.5 GB वाला होगा तो यह GB क्या है GB is gigabyte ठीक है तो यह units होते है memory के तो इसमें जैसे कि सबसे पहले आता है bytes फिर kilobytes फिर उसके बाद MB megabyte ठीक है उसके बाद gigabyte, terabyte, petabyte इस तरह से आप देख सकते हो TB मतलब terabyte ठीक है तो यह byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte and yotabyte तो यह आपको sequence भी याद रखना बहुत जरूरी है ठीक है तो इसे से related यह वाला question था अगला topic आजाता है CD and DVD तो CD और DVD बहुत important topic है CD का मतलब क्या होता है आपने देखी जरूर होगी, सुनी जरूर होगी CD का मतलब होता है compact disc और DVD का मतलब होता है Digital Versatile Disc ठीक है Next है RAM ROM की बात करें Already हम यह चीज़े देख चुके हैं basic से definition आप इसकी orbit देख सकते हो ठीक है DRAM and SRAM भी मैंने आप लोगों को Next we have hardware and software hardware वो चीज़े होती है जिसको हम लोग easily touch कर सकते हैं software वो चीज़े होती है हमारे mobile के अंदर होती है जैसे WhatsApp है Facebook है यह सारे applications जो होते हैं यह software होते हैं hardware होते है mobile, mobile की battery, mobile का charger similarly यहाँ पर आपके सामने computer के case में इसकी पूरी की पूरी list मैंने रखी हुई है कुछ important general abbreviations है जो कि examination के लिए important है इसमें समझाने जैसा कुछ नहीं है बस full form है CPU, Central Processing Unit ALU, Arithmetic Logical Unit तो इस slide को आप अच्छे से देख लिए चीज़ में समझना कुछ नहीं है बस इसको याद रख लीजिए next we have internet internet आप सभी use कर रहे हो एक जगा पर बैट कर internet की मदद से पूरे world में हम लोग कहीं पे भी किसी भी file को download कर सकते है कुछ भी use कर सकते है next आजाता है हमारे पास common internet terms जिसमें की HTTP, HTTPS इसमें भी आपको ज़ादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है Hypertext Transfer Protocol इसकी full form है IP address हर एक computer का unique address होता है email को हम आगे detail में देखते हैं of different web pages ठीक है अब website Facebook आपने चलाई है Facebook में क्या है बहुत सारे छोटे-छोटे web pages है जिनको मिलाकर एक website बनती है web browsers क्या होते है इसके एक example आप देख सकते हो Google, Chrome आपने सुना होगा जिसकी मदद से हम लोग Google पर जाकर के कुछ भी search कर सकते हैं तो यह सारे इसके example है ठीक है यह प्रीविस एक question है यहां से आपको एक idea हो जाएगा कि कैसे किस topic से कैसे questions आते हैं Next we have email email क्या होता है professional एक तरीका है किसी एक जगा से दूसरी जगा पे mail करना किसी एक जगा से दूसरी जगा पे files को transfer करना So email के different types होते है 2 में आता है उस person का email ID जिसको आमने mail भेजना है subject में आता है कि क्या हमारा mail भेजने का topic है किसी को file भेजनी है यहां पे click करके file को select कर लीजे जैसे whatsapp पे किसी को photo भेजते है and आप easily यहां पे send का button press कर सकते हो Then email ID से related एक basic term है जिसका नाम है BCC BCC का मतलब होता है blind carbon copy Similarly CC भी पूछा जा सकता है जिसना मतलब होता है carbon copy चीके तो यहां पे आप देख सकते हो यह भी एक previous year question है BCC और CC से related Next आता है land, man, van land का full form local area network इसको मैं एक example की मदद से ही आपको बता देना चाहती हूँ So local area network, van wide area network, metropolitan area network यानि की man So यह question है अगर एक ही building में छोटे level पे काम करना है सबसे छोटा होता है land उससे बड़ा होता है man और सबसे बड़ा होता है van Van का एक example है internet जो की पूरे world को हमें connect करने में मदद करता है Last topic है virus Virus क्या होता है? Virus आपको पता है हमारे computer में कोई ऐसी file आ जाती है जिसकी वज़े से हमारे computer को नुक्सान पहुन सकता है तो वो होता है virus और इसको बचाने के लिए हम लोग अपने computer में या mobile में anti-virus का use कर सकते है Students, I hope आपको यह पता होगा कि virus की full form क्या होती है जैसे कि CPU एक term है इसकी full form है वैसे virus की भी full form होती है जो की exam में पूछी जाती है यूजर सेनिट exam में और set exam में भी इसको पूछा जाता है तो आप लोग इसके लिए इसकी full form मुझे comment करके बताईए ठीक है तो virus क्या जरता है हमारे mobile में हमारे computer में आ जाता है अगर उसी computer या mobile से हम किसी को कोई photo भेज़ते है या फिर कोई file भेज़ते है कोई गाना भेज़ते है तो उसी के साथ वो बाहर चला जाता है virus हमारे system में है इसकी पहचान कैसे होती कि हमारा system slow हो जाता है बहुत hang होता है जो काम हम करवाना चाते है उसके अलावा वो कुछ और और ही काम करता रहता है इसका मतलब होता है कि हमारे computer या mobile में virus है अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपके system में virus है तो आप मुझे comment करके बता सकते हो इसमें हम और भी जादा discussion कर सकते हैं इस topic पर एक separate session में आपके लिए लेने वाली हूँ क्योंकि ये topic बहुत जादा important है और इसी से related a question है जो कि expected questions है Which of these was the first computer virus? So पहले computer virus कौन सा है? पहले हम देखेंगे sustainable development goals जिसको की SDG के नाम से जाना चाता है Hindi medium students यहाँ पर Hindi में ये सारे नाम देख सकते है So exam में सबसे पहला पुछा जाता है कि कितने goals होते है So SDG के अंदर total 17 goals होते है दूसरा important point इससे related ये है कि exam में पुछा जाएगा कि SDG के 17 goals में से second number पर कौन सा goal आता है तो वो आता है goal number 2 यानि कि 0 hunger तो इन सभी का एक तो आप लोगों को sequence भी याद रखना है कौन से number पर कौन सा goal आता है ये जानना बहुत important है तो Hindi and English दोनों ही medium के students ये देख सकते हो Next topic आजाता है हमारे पास MDG MDG का मतलब होता है Millennium Development Goals So इसमें सिरफ 8 ही goals हमारे पास होते है अब देखो students SDG और MDG में आप लोग बहुत से बच्चे confused होते हैं लेकिन मैं आपको बता दू जैसे अगर हम SDG की बात करें इसमें पहला है no poverty यानि कि गरीबी हमें हटानी है दूसरा है zero hunger यानि कि जो भुखमरी है ठीके शुन्य भुखमरी हमें करनी है तो MDG में क्या होता है MDG में poverty और hunger यानि कि SDG के goal number one और दो को मिला करके एक ही goal बना दिया गया है आप देख सकते हो इसमें extreme poverty यानि कि अत्यादिक गरीबी और भुखमरी को हमें कम करना है ठीके शुन्य इस तरह से SDG और MDG काम करते हैं इसमें total eight goals है अब यहाँ पर दूसरा important concept क्या है कि SDG और MDG में common चीजें कौन कौन सी है यानि कि दोनों में क्या समानताएं है ये भी examination point of view से बहुत important है जैसे कि एक तो पहला वाला ही concept मैंने important बता दिया कि poverty और hunger उसमें भी था इसमें भी है हर एक बच्चे को अच्छी education मिलनी चाहिए वो उसमें भी है इसमें भी है तो इस तरह से आपको common points भी याद रखने है promote gender equality and empower women यानि की महीला पुरुष को समान अधिकार दिये जाने चाहिए and women's को महीलाओं को अत्यधिक आगे बढ़ाना चाहिए हर काम को लेगर के तो ये भी concept दोनों में ही है तो इस तरह के important points आपको है इसमें के साथ बढ़ते हैं अगले topic की और जिसमें हम बात करने वाले है four spheres of earth के बारे में यानि की पृत्वी के चार गोले कौन-कौन से होते हैं गोले का मतलब यहां पर यह है कि किस-किस layer पे पृत्वी किस-किस layer को मिला करके पृत्वी बनी है या फिर हम बोल सकते हैं पृत्वी में कौन-कौन सी layers होती है तो सबसे पहली layer कौन सी आ जाती है इसमें आ जाती है lithosphere ठीके lithosphere के बात करें इसको geosphere भी बोला जाता है यह है soil से related यानि कि जो हमारे मिट्टी होती है उससे related होती है तो इसमें छोटे-छोटे मिट्टी के particles जो भी हमारे धर्ती होती है वो सब चीजें आ जाती है उसके बाद आता है hydrosphere यानि कि पानी से related, hydro का मतलब होता है हम पानी के बारे में बात कर रहे है ठीक है hydrosphere में पानी के साथ-साथ जो पानी liquid form में होता है solid form में होता है जैसे बरफ होती है वो सब चीजें आ जाती है then we have atmosphere atmosphere होता है air से related air में, earth में कितनी सारी तरीके की airs है हवा है, हवा में कितने सारे particles हैं वो सब atmosphere में आता है then we have biosphere जो कि planet में जितने भी living things है जैसे कि birds वगरा आ जाते हैं वो सब birds, plants, animals वो सब biosphere के अंदर आते हैं correct so next topic है हमारे पास pollution and its types so pollution क्या होता है, प्रदूशक so production क्या होता है environment में, यानि कि हमारे वाता वरण में, हमारे पर्या वरण में छोटे-छोटे से materials घूम रहे होते हैं हवा के बीच में जिससे कि हमें नुकसान पहुन सकता है pollution किसी इंसान के अंदर हवा के साथ भी जा सकता है या किसी भी और तरीके से जा सकता है ठीक है, so pollution different type का होता है जिससे कि water pollution, air pollution, land pollution भी हमारे पास होता है correct, तो सबसे पहले अगर हम लोग air pollution की बात करते है so air pollution में क्या होता है हवा में जो छोटे-छोटे particles आ जा जाते हैं जिसकी वज़ा से हमारे वातावरण को, इंसानों को जानवरों को, पेड़ बादों को नुकसान पहुन सकता है वो होता है air pollution correct, so air pollution के कुछ sources होते हैं जैसे कि automobiles जो भी गाडिया होती है उसकी वज़ा से air pollution हो सकता है heating plants ठीक है, heating plants हो सकते है उसके बाद industries जो होती है बड़ी-बड़ी factories होती है वहाँ से धुआ निकलता है उसकी वज़ा से air pollution होता है उसके बाद आ जाता है electrical power plants ठीक है, यानि कि जितने भी industries का area ही हम इसको overall बॉल सकते हैं इन सभी के वज़ा से air pollution हो सकता है अब air pollution तो होता है लेकिन उसमें कौन-कौन से gases होती है air pollutants क्या क्या होते है pollutants मैंने क्या बताया परदूशक जो होते है तो कौन-कौन से परदूशक हो सकते है air में पहला है CO यानि कि carbon monoxide दूसरा आ जाता है lead ठीक है, तीसरा आ जाता है nitrogen dioxide जिसको NO2 के नाम से जाना जाता है next आ जाता है PM यानि कि particulate matter and उसके बाद आ जाता है SO2 यानि कि sulfur dioxide तो ये सारे हैं जिसकी बज़ा से air pollution हो सकता है उसके बाद second जो pollution है हमारे पास वो होता है water pollution so water pollution is the contamination of pollution in water bodies जैसे कि lakes होती है, river होती है समुद्र होते है, पानी जो जमीन के अंदर होता है, अगर उसमें कुछ मिलावट वाले particles आ जाते हैं तो वो water pollution होता है so water pollution दो तरीके से हो सकता है एक हो सकता है natural तरीके से जैसे कि volcanic eruption हो जाते है land slide होता है, यानि कि पहार जब धस जाते हैं वो मिट्टी सारी पानी में मिल जाती है तो उसकी वज़े से पानी धुमला हो जाता है और दूसरा हो सकता है anthropogenic sources anthropogenic sources ये दोनों चीज़े हिंदी मीटिम स्टुडेंट्स के लिए भी सेम रहेंगी, so anthropogenic sources होते हैं जैसे कि agriculture में पानी जो यूज होता है उसको नदियों में नालों में फैंक देते हैं या फिर बड़ी-बड़ी industries में जो गंदा पानी होता है उसको हम लोग नदी नालों में मिला देते हैं तो वो सब चीज़ें क्या आती है, water pollution के अंदर आती है, तो water pollution agriculture की वज़े से, industry की वज़े से जो भी natural pollutants हो सकते हैं, उनकी वज़े से land slide वगरा इन सब चीज़ों की वज़े से हो सकता है ओके, then we have third type that is land pollution तो land pollution क्या करता है land pollution is the destruction of earth's land surfaces directly और indirectly as a result of man's activity, so इंसान की वज़े से, किसी भी इंसान की किसी activity की वज़े से, या फिर किसी भी और वज़ा से, जब हमारे land में, यानि की हमारी भूमी में production फैल जाता है, तो उसको land pollution बोला जाता है, ठीके, so इसका सबसे पहला बड़ा reason है agriculture ठीके, agriculture क्या होता है, कि खेती बाड़ी करते समय कोई गलत spray हमने कर दी, कोई गलत कीट जाता है, जाता है, तो वो पूरी जमीन को खराब कर देता है, तो इस तरह से हो सकता है land pollution next noise pollution भी हो सकता है, जिसको की ध्वनी प्रदूशन के नाम से जाना जाता है ध्वनी प्रदूशन हो सकता है, जैसे की घर में कोई बहुत जोर से टीवी लगा रही है food mixer है, parties होती है, DJs होते है तो ये सब क्या होती है, ये सारी की सारी चीज़ें आजाती है, आपके निकर लीजिए next important topic है, जिसका नाम है important agreements, ठीक है so important agreements में सबसे पहला agreement आता है Paris Agreement जिसको COP21 के नाम से भी जाना जाता है so Paris Agreement was adopted by 196 countries at UNFCCC Conference of the Parties 21 जो की Paris में हुआ था so 12 December 2015 को Paris में ये agreement हुआ था इसलिए इसका नाम Paris Agreement है and ये COP Conference of Parties जो है उसके 21st number पर आता है इसलिए इसको COP21 बोला जाता है Paris Agreement का major focus किस पे था? greenhouse gas की emission पर था exam में ये जरूर आता है exam में बस ये ही पुछेगा कि Paris Agreement कब हुआ था and major point इसका क्या था तो वो ये था कि इसमें greenhouse gases की emission को यानि कि इसके कम से कम use को हमें यहाँ पे लोगों तक पहुँचाना है next आ जाता है Montreal Protocol so इसमें क्या है? इसमें basically ozone layer के साथ हम काम करते हैं ozone depletion जो हो रही है उससे related यहाँ पे काम किया जाता है so Montreal Protocol को sign किया गया था 1987 में इसको sign किया गया था and 1989 में इसको अच्छे से काम पे लाया गया था so ozone layer की बात हो रही है that means we are talking about ozone Montreal Protocol की बात हो रही है that means we are talking about ozone depletion next आ जाता है हमारे पास Kyoto Protocol Kyoto Protocol 1992 United Nations Framework Convention on Climate Change जिसको की अभी हमने UNFCCC first उसमें पढ़ा था यह इसकी full form है याद रख लिजेगा so Kyoto Protocol को क्या बोला जाता है Kyoto Protocol को Japan COP भी बोला जाता है क्योंकि Japan में एक city का नाम है Kyoto जहां पे यह हुआ था यह कब हुआ था यह 11th December 1997 को adopt कर दिया गया था and इसमें total 39 industrialized country है यानि कि जो जो countries में बहुत जादा industries है वो सारी countries ने इसमें participate किया था and under this a country can finance carbon dioxide saving measures in another country and thus offset its own emission ठीक है so carbon dioxide जादा कुछ याद मत रखिये global warming and CO2 यानि की carbon dioxide की जहां पे बात हो रही है वहाँ पे हम Kyoto Protocol की बात कर रहे हैं बस आपको यह याद रखना है निक्स्ट है रियो सम्मिट रियो सम्मिट में इसको हम रियो अर्थ सम्मिट अजेंडा 21 रियो डेक्लेरेशन या फिर सिंपली अर्थ सम्मिट के नाम से भी जानती हैं इसको 3 से लेकर की 14 जून 1992 के बीच में इसका हुआ था काम नेक्स आजाता है International Solar Alliance International Solar Alliance जो है इसको कब लाया गया था फोर्स में यह आप लोगों के लिए इसको कब फोर्स में लाया गया था यह action oriented member driven collaborative platform है for increased deployment of solar energy इसमें यही बोला गया है कि जादा से जादा हम लोग solar energy पे काम करें ताकि क्या हो सकता है क्योंकि यह free energy है and 100% हम लोगों को pure energy मिल रही है अगर हम जादा से जादा solar energy को use करेंगे तो हमें artificial energy बनाने की ज़रूरत नहीं है इसलिए आपने देखा होगा कि आज के समय पे solar power plants ठीक है solar lights घरों में use होती है street light solar based है mobile charger solar based है तो इसलिए यहां पर किया गया है इस चीज़ पर focus अभी देखो students 26 January 2023 अगर आप लोगों ने जो टेली में parade होती है वो parade देखी होगी तो international solar alliance की और से भी वहां पे एक जहांकी निकाली गई थी और उसमें उन्होंने यह साफ-साफ बताया था कि इंडिया में इंडिया में एक कौन सा वो ऐसा state है जो की 100% solar power का अब use कर रहा है यह अगर आप लोगों ने नहीं सुना था तो आप इसको जल्दी से गूगल पे सर्च करके मुझे comment करके बता सकते हो और अगर आपको इसका answer नहीं पता तो भी आप मुझे comment करके बताईए मैं आपको वहां पर ही reply कर दूँ यह हूँ वह question मैं आपको इसलिए दे रही हूँ students क्यों की देखो इसमें क्या है इसमें as it is questions exam में आएगा कि इंडिया का पॉन सा state 100% अभी solar energy का use कर रहा है next अगर हम लोग बात करें global warming की so global warming पर जाने से पहले students एक चीज़ और मैं आप लोग उनको बता देना चाहती हूँ कि chlorofluorocarbons क्या होते है ठीक है examination point of view से important है so इसको cfc बोला जाता है chlorofluorocarbons so chlorofluorocarbons आता कहां से है यह का इसके sources है so ozone के जो particles होते हैं which provide the earth with protective layer against UV radiation cfcs are extremely dangerous when discharged into the atmosphere so अगर chlorofluorocarbons atmosphere में फैल जाती है तो वो बहुत ही जादा नुकसान हम लोगों को पहुँचा सकती है बहुत सारी countries ऐसी हैं जिन्हों ने 1995 में एक decision दिया था कि अब वो chlorofluorocarbons को बनाना जो है बंद कर देगी उसका use करना भी बंद कर देगी अब इस gas को क्यों रोका गया है क्योंकि इसके humans पर बहुत effect है environment पर भी है human पर भी है अगर यह directly किसी के physical contact में आ जाती है तो उसकी वज़ा से बहुत सारी skin problems हो सकती है लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है digestion यानि कि हमारी पाचन क्रिया खराब हो सकती है correct तो इस तरह के बहुत सारे चीजें है बहुत से चीजें हैं जिसकी वज़ा से इसको रोका गया है इससे सांस लेने में problem होगी heart की problem हो सकती है kidney liver यह सब damage हो सकते है chlorofluorocarbon की वज़ा से दूसरा important यहां पर topic हम देखने वाले है greenhouse gases अभी हम लोगों ने यह पढ़ा कि protocol इसके specially बनाया गया है so greenhouse gases क्या करती है it is a gas that absorbs and emits infrared radiation infrared radiation के बारे में आपने सुना होगा उसको यह क्या कर देती है absorb कर लेती है in simple terms we can say that greenhouse gases trap heat in earth's atmosphere जिसको की हम GHG के नाम से भी जानते है इसकी वज़े से क्या हो रहा है बहुत सारी गर्मी फैल रही है पूरे देश में पूरी country में या फिर पूरे world में हम बोल सकते हैं so greenhouse gases में सबसे पहले आ जाता है water vapors पानी के बुलबुले इसको इस तरह से लिख सकते हो water vapors उसके बाद आ जाता है carbon dioxide उसके बाद आ जाता है methane then we have nitrous oxide and उसके बाद आ जाता है ozone तो ये सारी greenhouse gases के examples हैं अगला topic जो है हमारा वो है natural hazards natural hazards यानि के प्राकृतिक जो आपदाएं आती है तो उसमें कौन-कौन से चीज़े हैं इसके directly नाम आपको बताती हूँ प्राकृतिकापदाओं में सबसे पहले आ जाता है जो सूखा पढ़ता है ठीक है cyclone आते हैं जो समुद्र में लहरे गोल घूमते हुए सब कुछ अपने साथ ले करके जाती है ये भी एक natural disaster है उसके बाद air pollution, desert, locust यानि की जो rate होती है जो desert होते है ठीक है राजस्तान में जैसे ये चीज़ें बहुत होती है जो desert होते हैं, रेगिस्तान होते हैं उसमें जब तुफान आते हैं रेगिस्तानी तुफान जिसको बोलते हैं बाड आ जाती है, landslide यानि की जो पहार दस जाते हैं ये सारी चीज़ें क्या हैं ये सब चीज़ें natural hazard के अंदर आती है ओके, नेक्स राज आता है फिर हमारे पास नेक्स टॉपिक जिसका नाम है renewable renewable natural resources natural resources मतलब प्राक्रतिक जो चीज़ें होती है जिसको हम बार बार use कर सकते हैं जैसे कि solar energy solar energy क्या है, natural resource है उसको हम use कर सकते हैं जैसे हम mobile charging के लिए electricity उससे use हो रही है गाडिया solar energy से चल रही है ये सब renewable energy है फिक है, इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें आ जाती है इसमें आ जाता है एक तो biomass energy biomass energy का एक example है इतनोल इसको आप लोगों नहीं याद रख लेना है उसके बाद आ जाता है hydro power hydro power plants क्या होते हैं जो पानी से जैसे बिजली तयार होती है वो सब चीजें उसके बाद आ जाता है geothermal power geothermal power उसके बाद आ जाता है wind energy wind मतलब हवा हवा से जो चीजें हो सकती है then we have solar energy तो यह सारी renewable natural resources हैं जिसको हम लोग reuse कर सकते हैं ओके so next आ जाता है point जो की है climate change climate change का मतलब क्या होता है climate change का मतलब होता है परियावरण में जो परिवर्तन हो रहे है ठीके so परियावरण में सबसे आदा परिवर्तन आपने यह देखा होगा जिसका नाम है global warming ठीके so यह हमारा topic है global warming में directly यहीं पर समझा देती हूँ आपने देखा होगा कि गर्मियों के समय में बहुत जादा गर्मी होती है जो की असहनिया होती है बहुत से लोग इसकी वज़े से मर भी चाते है ठीके so climate change का सबसे बड़ा कारण है global warming जो global temperature पुरे विश्व का तापमान बढ़ रहा है ठीके जो ocean है जो समुद्र है वो गरम हो रहे है आइस sheets पिगल रही है ठीके बर्फ की जो परते होती है इमालियास में वो पिगल रही है ठीके glaciers टूट रहे है पानी का जो स्थर होता है समुद्रों में वो बढ़ रहा है ठीके इसी तरह से बहुत सारी चीज़े हैं जो कि climate change के लिए है अब climate change का कारण क्या है इसकी causes क्या है पहला तो है increase जो हो रहा है greenhouse gases का हमने देखो greenhouse gases पे पढ़ा इसको रोकने के लिए जो protocol बना है वो भी पढ़ा तो इसकी वजा से भी climate में परिवर्तन आ सकता है ठीके तो greenhouse gases में जैसे की मैंने आपको बताया nitrous oxide NO2, carbon dioxide CO2, water vapor H2O, then methane CH4 and chlorofluorocarbon ये सब चीज़े आती है इसके बाद अगर fossil fuels को जलाया जाता है तब भी global warming होती है industries जैसे बहुत जादा हो गई है जिसकी वज़े से बहुत सी ऐसे gases वहाँ से निकलती है जो कि हमारे परिवर्ण को नुकसान पहुंचाती है तो ये भी climate change का ही major part है तो मैंने आप लोगों को global warming भी बता दिया climate change भी हमारा cover हो गया निक्सा जाता है COP जिसको बोला जाता है conference of parties तो COP क्या है COP एक supreme decision making body है जिसमें की different conventions को बनाया गया है decision कि बारे में लिए जाते हैं decision लिए जाते हैं कि कैसे हम अपने अर्थ को बचा सके ठीक है इसमें बहुत सारी countries participate करती है जैसे कि कुछ COP में 196 country है कुछ COP में कुछ और countries है तो बहुत सारी countries इसमें decision लेती है कि globally यानि की पूरे world level पर जो भी बड़ी-बड़ी problems हो रही है उनको हम कैसे control करके अपने environment को अपने परियावरन को बचा सके सो COP की हर साल meetings होती है जैसे कि अगर हम बात करें COP 27 की सो COP 27 कहां पर हुआ? Egypt में हुआ ठीक है? November 2022 में ये हुआ था exam के लिए important है उसके बाद आता है COP 26 COP 26 कहां हुआ था? ये grass go में हुआ ठीक है? जो कि Northern Ireland में है ये भी November 2021 में हुआ था उसके बाद 2020 में कुरोना की वज़े से कुछ भी नहीं हो पाया था दिन उससे पहले COP 25 हुआ था जो कि Spain में हुआ था ये हुआ था December 2019 में अब क्यूंकि 2023 आ गया है अब COP 28 होने वाला है आप लोगों के लिए ये homework question है कि मुझे बताएए COP 28 2023 में कब और कहां पर होने वाला है तो इस तरह से आप लोगों को ये COP की लिस्ट को ध्यान में रखना है examination के लिए ये बहुत ही जादा important है तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं basic introduction से जसमें आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि higher education system जो है इंडिया में उसको control and administer करने का काम है university grant commission यानि की UGC का जितने भी universities हैं जितने भी higher educational institutions हैं उनको कैसे वो काम करेंगे क्या क्या उनका curriculum होगा उन सब चीजों को handle करना UGC की ही responsibility होती है साथ ही सबसे पहले हम बात करते हैं ancient India में education कैसी होती थी यानि कि प्राचीन भारत में शिक्षा की क्या परणाली होती ही सबसे पहले इसमें आता है Vedic period then we have Buddhist period Mediative period, Pre-Independence India जिसको कि British India बोला चाहता है यानि कि आजादी से एकदम पहले का समय Post-Independence India यानि कि स्वतंतरता के बाद के भारत में किस तरह से education होती थी सो इस तरह से इंडिया में education वो different sections में divide किया गया है सो अब अगर हम बात करें ancient India की सो उसमें instructions यानि कि निर्देश किस तरह से दिये जाते थी सबसे पहला निर्देश देने का तरीका होता था श्रवन ठीके श्रवना जिसको बोला जा सकता है English में सो श्रवन का मतलब होता है सुनना इसमें क्या होता था कि teacher जो भी guru होते थे वो बोलते थे और शिश्य जो होते थे students जो होते थे वो सुनते थे और उन चीजों को याद रखते थे दूसरा होता है manana so manana में क्या होता है वो manan करते थे manan करने का मतलब होता है उस चीज के बारे में सोचना ठीक है इसमें क्या होता था जो भी student होते थे वो खुच से सोचते थे खुच से ही ज्यान प्राप्त करते थे और सोच सोच कर वो चीज़ों को समझते थे इसको self introspection भी बोला जाता है तीसरा आता था निद्धि ध्यासना तो यह क्या होता है यह सच और जूट और real world से जो भी चीज़ें हम सीखते हैं जैसे कि हम होता ना हम बोलते हैं जीवन हमें बहुत कुछ सिखाता है लाइफ हमें बहुत कुछ सिखाती है तो वही चीज़ इसके अंदर आती थी कि इनसान इस समय पे जो students होते थे वो real life examples के साथ बहुत सी चीज़ें सीख जाते थे जैसे कि अभी जिस चीज़ को हम practical approach बोलते हैं किसी भी चीज़ को अगर हम theory सीख रहे हैं उसके बाद practically करेंगे तो हम अच्छे से उस चीज़ को समझ जाएंगे hand on practice जिसको आज के समय पे बोला जाता है वो उस समय शुती के नाम से जाना जाता था next आता है curriculum in ancient times यान की प्राचीन काल में पाठिकरम कैसे हुआ करते थे तो मनुष्य जाती का विज्ञान जिसको की anthropology बोलता चाता है वो भी उस समय पे गुरु उनको सिखाते थे then we have astronomy economics, hindi medium students यहाँ पे देख सकते हो then we have epistemology, then we have geology ethnology, human, organics then we have mathematics and military science so यह सारे subjects होते थे जो की प्राचीन काल में सिखाय जाते थे and जैसा कि मैंने one hour वाले session में भी आप लोगों को यह बताया है कि प्राचीन काल में universities और schools होते थे लेकिन maximum times education किस तरह से दी जाते थे, guru kuls की मदद से education दी जाते थे guru kul में क्या होता था, guru का kul यानि की एक teacher का घर सो जितने भी students होते थे जिनको शिश्य बोला जाता था वो सारे students अपने guru के घर में जा करके रहते थे and वहीं पे उन लोगों को education provide करवाई जाती थी जिसमें की 5 साल तक के बच्चों को basic education दी जाती थी उसके बाद एक ceremony उन लोगों की होते थी उस ceremony के बाद ही उनकी proper education शुरू करवा दी जाती थी जिसमें की ये सारे subjects उनको पढ़ाए जाते थे correct सो इस तरह से प्राचीन काल का प्राठेक्रम होता था next topic आजाता है हमारे पास जो की है वेदिक literature सो वेदिक literature में हमारे पास चार तरह की लिटरसी होती है ठीक है साहित्ते इसमें चार तरह के होते हैं वेदास ब्रहमन्स उसके बाद आरण्यक then we have उपनिशत सो अगर हम लोग इसमें वेद की बात करें तो हमारे पास total कितने वेद होते हैं पहला वेद आजाता है रिग वेद ठीक है रिग वेद जो होता है it is called collection of lyrics lyrics का collection इसको बोला जाता है and ये oldest यानि के सबसे पुराना वेद है पूरे world में इसमें 1028 times है 10580 verses है and 10 mandals है ठीक है इस तरह से आपने इसको याद रखना है ये है हमारा पहला वेद दूसरे वेद की अगर हम लोग बात करें सो वो है साम वेद साम वेद को क्या बोला जाता है book of chants book of chants का मतलब है कि जितने भी हमारे mantra है जैसे कि गयतरी mantra है या कोई भी महामरित्विन जय का mantra बोल सकते कोई भी mantra है वो सारे के सारे साम वेद के अंदर लिखे गए है ठीक है इसमें total 1549 verses है और Indian music से related जितने भी important चीज़े हैं वो सारे के सारी साम वेद के अंदर ही आपको मिलती है तीसरा वेद आ जाता है यजुरवेद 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 को बोला जाता है इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है पहला है कृष्ण यजुरवेद दूसरा है शुकल यजुरवेद बस आपको इसमें यही आद रखना है चौथा वेद आ जाता है अथर्ववेद अथर्ववेद में जितने भी magical formulas होते है जो भी जादू टोने से related चीजें होती है वो सारी अथर्ववेद के अंदर लिखी गई है जैसे कि आपने सुना होगा किसी बिमारी को मंतरों के द्वारा सही किया जाता है वो सारे मंतर कहा है वो सारे मंतर अथर्ववेद के अंदर लिखे गए है correct दूसरा point आ जाता है यहाँ पर ब्रहमनास तो ब्रहमनास क्या है ब्रहमन क्या करते हैं वेदों को explain करने में हमें मदद करते हैं वेद को explain करके हमें हम लोगों तक वो पहुंचाने में उनका एक रोल होता है ठीक है उसके बाद आ जाता है आरण्यक आरण्यक क्या होते हैं आरण्यक का मतलब होता है forest यानि की one जंगल ठीक है so they are concluding portion of Brahmanaz so Brahmanaz का ही एक portion होता है आरण्यक उसके बाद आ जाते हैं उपनिशत फिलोसिफिकल होते हैं उपनिशत जिसको की विदान्ता के नाम से भी जाना जाता है और कितने विदान्त होते हैं 108 विदान्त होते हैं examination point of view से ये बहुत ही जादा important है correct so next अगर हम लोग बात करें यहां पर वो topic नहीं लिखा गया है और उसका नाम है विदान्ता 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 कितने होते हैं total six विदान्ता होते हैं इसको हम यहां पर detail में discuss नहीं करेंगे इसके लिए students एक separate video मेंने बनाई हुई है जिसका link आपको description box में बिल जाएगा मेरा यही suggestion है कि आप अगर detail में topics को पढ़ना चाहते हो तो आप उसको वहां पर जरूर देख सकते हो link को description box में देख सकते हो क्योंकि यह session quick revision के लिए है इसलिए यहां पर हम basic information ही आपको दे रहे है next आज आता है Buddhist universities so Buddhist universities में आती है नालंदा, उदंतपूरी, विक्रमशिला, सुमपूरी, जगदा और विल्लभी इसकी places भी देख सकते हो and founders founders are not इतने जादा important लेगिन प्लीस आपको पता होना चाहिए इन सभी universities को one by one अब हम लोग आगे जाकर के discuss करने वाले है so सबसे पहली university आ गई है हमारे पास तक्षिला university तक्षिला university वर्ल्ड की सबसे पुरानी university है इसकी spelling यह भी हो सकती है so one of the re-owned ancient university जो की तक्षिला नाम की जगा पर थी इसलिए इसको तक्षिला university बोला गया था so Buddhist literature में इसके बारे में जो है लिखा गया था and तक्षिला university में जितनी भी information थी वो वालमी की रमायना ने दी थी and particularly this university is known for what ancient scriptures, law, medicine, astronomy, military science and और भी जादा arts के 18 subjects इसके अंदर count के गए थे and अगर हम बात करें so बहुत सी countries जैसे की चाइना है, ग्रीस है इस तरह की बहुत सी countries के 10,000 से भी जादा लोग हर साल यहाँ पर admission लेते थे next university we have Mithila University so Mithila क्या है? geographical and cultural region है Indian subcontinent bounded by Mahananda river in the east of Vranga and इसमे literature, fine arts, science यह सब चीज़े सिखाई जाती थी and सबसे important, सबसे major focus Mithila University में किस चीज़ पर लिया जाता था? वेद और नयाए शाहस तरस में पढ़ाया जाता था यह इसके major focus फाले subject थे जो के exam में पूचे जाते हैं next we have Telhara University Telhara जो है एक village का नाम है Nalanda district Bihar के अंदर so Buddhist monastery ancient India के side पर ही जो है यह है and Nalanda University इसी के पास में है Telhara University was older than Nalanda and Vikramshila so इन दोनों universities से भी पुरानी है Telhara University so इस तरह से वैसे तो यह university इतनी important नहीं है क्योंकि इसको Nalanda और Vikramshila से यहां पर relate किया गया है तो यह statement exam में पूची जा सकती है then we have Shraddha Pee Temple University so it is a cultural site and ancient temple located in Pakistan occupied Kashmir region इसमें simple सी बात करें so Palini के अंदर जो भी text लिखा गया है Grammarians जो भी होते हैं वो सारे यहां पर store किये गए है ancient scholars जो है university के जैसे की कलहाना है यह जितने बड़े-बड़े scientist हैं या बड़े-बड़े scholars हैं जो कि basically history पर focus करते हैं जिन्होंने historical places पर research की थी वो सारे यहीं से pass out हुए थे हम यह बोल सकते हैं correct next is Nalanda University so Nalanda University Tibet, China, Greece यहां सभी जगा के students भी इदर पढ़ने आते थे जादा तर इसमें महायाना, बुद्धिजम वेद, लॉजिक, संस्कृत, ग्रामर, मेडिसिन सामाख्या और इस तरह के subjects पढ़ाई जाते थे and students आप लोगों ने एक नाम जरूर सुना होगा जो कि है बक्तियार बक्तियार खिलजी आपने यह नाम सुना होगा बक्तियार खिलजी ने इस Nalanda University को destroy कर दिया था क्योंकि यह बहुत ही जादा famous university थी next university we have Odantapuri University so यह भी बिहार में है Odantapuri में है so इस university में basically Buddhism, Vedic चीजें यह सब चीजें पढ़ाई जाती थी सबसे famous लोगों की अगर हम बात करें जो इस उनिवर्सिटी से पढ़े हुए है वो है Acharya Shri Ganga ठीक है विक्रमशिला से भी वो पढ़े हुए है और यहां से भी वो पढ़े हुए है next we have विक्रमशिला उनिवर्सिटी that is one of the most important university for your examination so विक्रमशिला उनिवर्सिटी and नलंदा उनिवर्सिटी are two most important centers of learning in India during Pala Empire so यह उनिवर्सिटी पाला उनिवर्सिटी पाला एंपायर की दौरान running state में थी नलंदा और विक्रमशिला दोनों ही ठीक है यह पाला एंपेरियर धरम पाला के दौरा बनाई गई थी and इसमें जो है logic, philosophy व्याकरन जिसको की grammar बोला जाता है ठीक है इस तरह के सारे subject शास्त्र वगरा यह सब subject इसमें हमेशा से पढ़ाएं जाते थी next question देख सकते हैं students यह question जो है यूजसिनेट examination में most expected question है जरूर जरूर पूछा जाएगा ठीक है अभी मैंने आप लोगों को इसका अंसर बताया धरम पाला ठीक है पाला भी आ सकते exam में धरम पाल भी आ सकता है तो आप इसको ध्यान से देख लीजेगा next है types of knowledge in jainism so jain धरम की अगर बात करें इसमें knowledge के types होते हैं matijanana, shrutajanana, avadijanana manaprayajanana and keval janana बहुत ही simple सी one-liner मैंने आप लोगों को statements दी है जो कि आप लोग पढ़ सकते हो exam में आपको मदद करेगी next important topic आजाता है higher education before independence आजादी से पुर उच्छ शिक्षा में कौन-कौन से acts बनाए गए थी ये exam में आते हैं तो इसकी basic सी information में आपको दूंगी आपको नाम याद रखना है जैसे कि charter act 1813 में बना था तो ये year exam में पूछा जा सकता है या फिर ऐसा पूछा जा सकता है directly कि 1813 में higher education before independence कौन सा act बनाया गया था तो आपका अंसर होना चाहिए charter act तो सभी के year आपको याद रखने है तो charter act 1813 की अगर बात करें तो इन्होंने 1 लाक रूपी उस समय पे promote किया था 1813 में ताकि वो higher education को इंडिया में promote कर सकें जितने भी Christian missionaries थे उन्होंने English और Christians की जो अलग से और भी languages होती है उन सभी को इसमें allow कर दिया था ठीक है and basically scientific जो आपकी education है उस चीज़ पर इसमें focus किया गया था कि science को हम लोग बढ़ावा दे establishment of Hindu college in Calcutta which later became presidency college in 1855 and presidency university 2010 so ये जो मैंने आपको बताया कि 2010 में जो presidency university है and 1855 में जिसको presidency college के नाम से जाना चाता था Hindu college था वो Calcutta का पहले वो इस act के अंदर बनाया गया था ठीक है government ने इसमें तीन setup और किये थे इसमें था एक Sanskrit college of Calcutta Delhi and Agra ये तीनों ही इस act के अंदर Afghanistan report जो की 1823 में बनाई गई थी ठीक है so इसी से related इसी के नाम पर एक university एक institution बनाया गया था Bombay में जो की 1834 में establish किया गया था तो जितने भी schools है उनके supervisor training teachers को training देना examination officers को सब Bombay particular district में appoint करना ये सारे इस report के अंदर consider किये गए थी next we have Mikaalai Mikaalai's Minute जो की 1835 में बनाया गया था it marked the introduction of English education in Indian education system so 1835 में English को major focus रखते हुए यहाँ पर आड़ किया गया था next we have Woods Dispatch 1854 Magna Karta इसको Magna Karta of English Education of India के नाम से भी जाना जाता है next we have Hunter Commission 1882 से 1883 के बीच में Primary and Higher Education को इसमें इंडिया में इंट्रोड्यूस करवाया गया था University Commission 1902 ठीक है and next we have National Council of Education 1906 Resolution of Educational Policy 1913 Sadlar Commission very important Hartog Commission very important Sargent Report यह जितने भी commissions है अगर students आप चाहते हो कि इस पर एक separate video में लेकर के आऊं आप मुझे comment जरूर कीजिए क्यूंकि यह particular slide से exam में जरूर question आते है अगर आप चाहते हो कि सिरफ और सिरफ इसी topic पर में एक separate one hour का session लाऊं तो जल्दी मुझे comment कर दीजेगा next अगर हम बात करें universities की characterization की so इसमें आ जाती है हमारे पास central state private deemed to be university so last analysis के through total number of universities थे 82 and उसको इस तरह से characterized किया गया था correct so यहां पे यहां पे अगर हम आगे बात करते हैं UGC के बारे में so UGC क्या है UGC का नाम existence में कब आया था यह आया था 28 December 1953 में ठीक है and इंडिया गर्मेंट आफ इंडिया के according इसको एक statutory body कब बनाया गया था 1956 में बना दिया गया था as per UGC Act जिसको की section 12 भी बोला जाता है UGC का main function है universities के standard को maintain करना coordinate करना and determine करना UGC comprises of chairman, vice chairman and 10 re-members जो की central government के द्वारा अपोइंट किये जाते हैं and इसके बहुत सारे head offices है sorry इसका head office New Delhi में है and regional offices Bangalore, Bhopal, Guwahati, Hyderabad, Kolkata Pune and New Delhi में है तो ये कुछ basic चीजे हैं जो की आपको याद रखनी है next बात करते है new national education policy 2020 जैसे की मैंने आपको हमेशा बताया है kispeak separate session already मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ जो की बहुत ही जादा important है एक topic यहाँ पे miss हो गया है जो की है universities अब देखो central university क्या होती है central university central act यानि की act of parliament के अंदर इसको बनाया गया है total we have 48 central university under the review of MHRD MHRD का अब नया नाम रखा गया है ministry of human resource development इसका नाम था अब इसका नया नाम क्या रखा गया है मुझे comment करके बताईए president of India is the visitor of all central university exam के लिए बहुत important है इंडिया के president central university के visitor होते है state university क्या होती है it was established or incorporated by provincial act or by state act तो यह state act के अंदर बनाई गयी है according to this list we have total 392 state universities now private universities क्या होती है यह sponsoring body है जो की society's registration act 1860 के अंदर इसको रखा जाता है total 317 universities है UGC के list के दौरा ठीक है यह बिताया गया है next आ जाता है deemed to be university high performing institutions होते हैं जो की central government के अंदर आते हैं किस act के अंदर आते हैं यह आते हैं UGC Act 1956 के section 3 के अंदर एक्जाम के लिए यह बहुत important है so team to be universities क्या करती है इनके अपने syllabus होते हैं अपनी academic degrees होती है अपने according ही यह curriculum सब कुछ चीजों को set up यहाँ पे करते हैं हैं इनके अंदर, अपने यह राग